नाउ स्टूडेंट्स देखिए electricity last 10 ईयर के बोर्ड एग्जामिनेशन के क्वेश्चन फटाफट कवर कर लेते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कल मैंने आपको रिवीजन करा दिया था electricity का, ठीक है ना। तो वो रिवाइज करने के बाद अब जो जो चीज़ें यहाँ पर मिस हो जा रही होंगी उस रिवीजन में, ठीक है, वो यहाँ पर कवर हो जाएंगी। तो क्वेश्चन करने से और अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों फटाफट। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, कह रहा है define SI unit of potential difference. अब देखो इसमें ध्यान क्या रखना है, मैं आपको बता दूं। उसने आपको बोला है SI unit of potential difference, तो आप एग्जाम में इसमें गलती क्या करोगे। देखो इसमें बच्चों हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करना है या उसके यूनिट को डिफाइन करना है। सुन लीजिए फिर से ध्यान से, फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करना है या उसके यूनिट को डिफाइन करना है, यहाँ एग्जाम में गलती हो जाती है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको याद दिला दूं कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये क्या आपका फिजिकल क्वांटिटी और इसकी यूनिट क्या होती है, वोल्ट्स होती है, ठीक है ना, ठीक है। यहां पर मैं क्या लिख रहा हूं, फिजिकल क्वांटिटी, ये गलती हो जाती है तो मैं आपको बता दूं, यहां मैं लिख रहा हूं फिजिकल क्वांटिटीज, ठीक। तो फिजिकल क्वांटिटी आपकी पोटेंशियल डिफरेंस, तो फिजिकल क्वांटिटी पोटेंशियल डिफरेंस को डिफाइन करने के लिए बोलेगा तो उसको डिफाइन करोगे, और उसकी यूनिट को अगर डिफाइन करने के लिए बोलेगा तो ये वाले कॉलम में हम आपको यूनिट्स दिखा रहे हैं, ठीक है ना। इसी तरीके से फिजिकल क्वांटिटी कौन सी पढ़ी आपने, करंट, इलेक्ट्रिक करंट को आई से दिखाते हो, लेकिन इसका यूनिट क्या है, एम्पियर। तो आपको ध्यान रखना है कि फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करना है या उसके यूनिट को डिफाइन करना है, सही है ना। ओके, तो इस बात का ध्यान रखना। फिजिकल क्वांटिटी क्या है, रेजिस्टेंस, उसकी यूनिट क्या है, ओम। फिजिकल क्वांटिटी क्या है, रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी को रो से दिखाते हो आप, ऐसे रो से, ठीक है। इसकी यूनिट क्या है, ओम मीटर, ठीक है ना। तो इस तरीके से ध्यान देना है आपको कि यूनिट को पूछा है, फिजिकल क्वांटिटीज को पूछा है, तो टेंशन मत लेना, क्वेश्चन को ध्यान से आपको पढ़ना है। तो ध्यान से चेक करिए, कह रहा है कि define SI unit of potential. अब बताओ उसने क्या पूछा आपसे, आप पोटेंशियल डिफरेंस देखते ही पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइन कर दोगे, गलत हो जाएगा। उसने बोला SI unit of potential difference, तो आपको एसआई यूनिट बतानी पोटेंशियल डिफरेंस की। अब पोटेंशियल डिफरेंस की एसआई यूनिट बच्चों क्या पढ़ाई थी हमने, बताइए, वोल्ट्स, ठीक है। तो यानी कि 1 वोल्ट को आपको डिफाइन करना है, किसको डिफाइन करना है बच्चों, 1 वोल्ट को आपको डिफाइन करना है, ठीक है। हाँ, तो अब ये समझ लीजिए आप। अब बच्चों देखो 1 वोल्ट को कैसे डिफाइन करोगे, तो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला लिख लो, ठीक। तो बच्चों V बराबर क्या होता था, याद करिए, W बाई Q, ठीक। V बराबर क्या होता था, W बाई Q, ठीक है, याद है। तो कोई इलेक्ट्रिक सर्किट है बच्चों, ये देखिए कोई इलेक्ट्रिक सर्किट है, ये इस तरीके से इलेक्ट्रिक सर्किट है। इलेक्ट्रिक सर्किट में दो पॉइंट चूज कर लीजिए, पॉइंट ए और पॉइंट बी। सुन लो ध्यान से, आपको आंसर कितना लेके आना है, 1 वोल्ट लेके आना है, तो क्या करोगे, अब खुद दिमाग लगाओ बच्चों, वर्क को कितना कर दोगे, 1 जूल, और कूलॉम को कित-, कूलॉम कह रहा हूं, चार्ज को, W का मतलब वर्क है, जिसको नहीं पता है ध्यान से सुन लीजिए, कई बार मैं आपको बता चुका हूं बच्चों, W का मतलब वर्क है और Q का मतलब क्या है बच्चों, चार्ज है, और Q का यूनिट क्या होता है, Q क्या है, इलेक्ट्रिक चार्ज, Q का यूनिट क्या है, कूलॉम, और वर्क का यूनिट क्या होता है, जूल होता है, ठीक है बच्चों। तो ध्यान सुनो, इसको भी 1 कर लो, इसको भी 1 कर लो, तो 1 कूलॉम का चार्ज ले लो, कैपिटल सी का मतलब, भाई खुद दिमाग लगाओ ना, V की वैल्यू 1 कैसे मिलेगी, जब वर्क भी 1 कर दोगे और Q को भी 1 कर दो, तो 1 बाय 1 कर दो तो आंसर 1 आ जाएगा। आप चेक कर लो, 1 बाय 1 कितना हो जाएगा बच्चों, यहां से देखिए थोड़ा सा जगह की कमी है, ध्यान दीजिएगा बच्चों। तो वी का वैल्यू कितना आ गया, वी का मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, वन बाय वन कितना हो गया, वन, और जूल पर कूलम, सी की पावर माइनस वन लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे वन जूल पर कूलम। अब ध्यान दो बच्चों, वन और जूल पर कूलम को ही हम वोल्ट्स बोल, वोल्ट बोलते हैं। तो वन वोल्ट का क्या डेफिनेशन बना बताइए। ये देखिए, ये एक इलेक्ट्रिक सर्किट है, इसमें कोई भाई इलेक्ट्रिक सर्किट में कोई वायर है, ठीक है, इसमें दो पॉइंट है, एक पॉइंट ए और एक पॉइंट बी, दो पॉइंट चूज कर लीजिए और बोल दीजिए क्या कि जब वन कूलम चार्ज को, बच्चों ध्यान से सुनिए, जब वन कूलम चार्ज को हम किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाते हैं तो जो वर्क डन होता है, ओके, वो अगर वन जूल है, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रिक सर्किट में ऐसे दो पॉइंट हैं, सुनो पॉइंट भी बड़े स्पेशल हैं दोनों, ऐसे दो पॉइंट है जिन दोनों पॉइंट के बीच में वन कूलम चार्ज को ले जाने में, यहां से पकड़ के यहां ले जाने में ऐसे, हम्म, ऐसे है ना, अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड, तो उतना हम डिटेल में बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन वन कूलम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में अगर वन जूल का वर्क हो रहा हो, अगर वन जूल का वर्क हो रहा हो, तो उन दोनों पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, वन वोल्ट। देखा, वन कूलम का चार्ज है और वन जूल का क्या है, वर्क है। आ गया बताइए, कर सकते हो, ठीक। अब यहां पे डेफिनेशन लिखी है, पढ़ लीजिए क्या लिखा है। If the amount of work in bringing, if the amount of work in bringing, if condition लगी हुई है कि अमाउंट ऑफ वर्क कितना हो जाए, वन जूल, क्या करने में, in bringing one coulomb of charge from one point to another, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर वन कूलम चार्ज को अगर वन, वन जूल का वर्क करना पड़ता है तभी उन दोनों पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, वन वोल्ट। तो बस ये डेफिनेशन है, if the amount of work is bringing one coulomb of charge from one point to other is one joule, then the potential difference between two point is said to be one volt. ठीक है, कर सकते हो, गलत मत कर दीजिएगा। अब आगे बढ़िए बच्चों, फटाफट आ जाइए बच्चों। What is meant by potential difference between two point. अब ध्यान दो बच्चों, यहां पर आपको यूनिट नहीं डिफाइन करनी है, यहां पर आपको क्या डिफाइन करना है, पोटेंशियल डिफरेंस को डिफाइन करना है। यानी कि बच्चों यहां पर आपको वी की डेफिनेशन देनी है, उसकी यूनिट तो आप डिफाइन कर चुके हो, वी की डेफिनेशन दो। तो दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस से आप क्या समझते हो, तो जवाब है बच्चों आराम से देखिए डिफाइन कर लेंगे कैसे। फिर से फॉर्मूला लिख लीजिए बच्चों, वी बराबर, देखो मैं कलर चेंज कर देता हूं, ठीक है, ये लीजिए फॉर्मूला लिखेंगे बच्चे, वी बराबर डब्ल्यू बाय क्यू। अब ध्यान दो बच्चों, ध्यान से, ध्यान से देखिए जरा। अब हमको वी को डिफाइन करना है, तो वी को कैसे डिफाइन करोगे, इसके लिए आप क्या करो बच्चों, इसके लिए आप इस क्यू को यूनिट चार्ज कर दो। कितना कर दो, यूनिट। बच्चों यूनिट चार्ज का मतलब होता है वन कूलम, यूनिट चार्ज का कितना मतलब होता है, वन कूलम, याद रखिएगा। तो बच्चों क्यू को आप कर दो वन, लो क्यू को कर दो वन, वन कूलम कर दो, वन कूलम का मतलब वन यूनिट। जैसे ही करोगे बच्चों नीचे वन, तो वी बराबर कितना आ जाएगा, W by one, W by one, हाँ वी बराबर डब्ल्यू आ जाएगा। वेरी गुड बताया आपने, बहुत अच्छा। वी बराबर डब्ल्यू, क्योंकि डब्ल्यू बाय वन डब्ल्यू हो जाएगा। अब बताओ बच्चों डिफाइन हो गया कि नहीं पोटेंशियल डिफरेंस? पोटेंशियल डिफरेंस किसके इक्वल आ गया, वर्क के इक्वल आ गया। लेकिन कौन से वर्क के इक्वल आ गया, अब ध्यान से सुनो। जब बच्चों इलेक्ट्रिक सर्किट में दो पॉइंट के बीच में इलेक्ट्रिक सर्किट में कोई भी दो पॉइंट चूज कर लीजिए, ठीक, और वन कूलॉम का चार्ज एक पॉइंट से उठा के दूसरे पॉइंट तक ले जाइए। अब कितना भी वर्क कर रहे हो आप, उससे मतलब नहीं है। लास्ट टाइम क्या था, दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस हमने वन वोल्ट बोला था, क्योंकि वन कूलॉम को एक पॉइंट से उठा के दूसरे पॉइंट तक ले जाने में वन जूल का वर्क हो जाता था। इस बार पता नहीं कितना वर्क हो रहा है, कितना हो रहा है, डब्ल्यू जूल हो रहा है, डब्ल्यू हो रहा है, डब्ल्यू वर्क हो रहा है, कितना भी वर्क हो रहा है उससे मतलब नहीं, लेकिन जितना भी वर्क हो रहा है इस बार उतना ही वर्क जो है वही क्या कहलाता है, उन दोनों पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। V बराबर W आ गया ना, तो क्या करोगे, यूनिट चार्ज को एक पॉइंट से उठा के दूसरे पॉइंट तक ले जाओगे अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड, जो इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें डेवलप होता है, ठीक है ना। अब ज्यादा टेंशन मत लो वो सब, ठीक है। हमने आपको बताया था कि भाई कोई जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है इलेक्ट्रिक फील्ड भी बनती है, इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट ही आप वर्क करते हो, ठीक है ना। तो ये चीज है, अब ज्यादा उसमें टेंशन नहीं लेना, बस आपको डिफाइन करना है यहाँ किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर हम यूनिट चार्ज को मतलब वन कूलॉम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाते हैं तो जितना वर्क करते हैं वही उन दोनों के बीच का क्या होता है बच्चों, उन दोनों पॉइंट के बीच का क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस। आया कि नहीं आया बताइए, ठीक। अब बच्चों ये देखिए यही बात लिखी हुई है यहाँ कि potential difference between two point in an electric field, ये देखिए इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड लिख दिया इन्होंने, आप इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड लिख दो और चाहे इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट लिख दो, बात सेम मान ली जाएगी, आपकी डेफिनेशन ट्रू मान ली जाएगी, दिक्कत मत लीजिए आप। तो potential difference between two point in an electric field लिखो या इलेक्ट्रिक सर्किट लिखो, ठीक है। तो potential difference between two point in an electric field is the amount of work done, potential difference the amount of work done, work done to do what, to move a unit charge from one point to another point. Any doubt बच्चों, आया कोई डाउट बताइए? सही है, कल भी रिवाइज कराया था। चलिए अब आ जाइए बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाइए। 2016 में आया क्वेश्चन नंबर थ्री, कह रहा name the device that helps to maintain potential difference across a conductor. ठीक है बच्चों, किसी कंडक्टर के अक्रॉस, ध्यान से सुन लो, अब यहाँ गलती करोगे आप, यहाँ भी आप गलती करोगे एग्जाम में बच्चों। जैसे ही आपने सुना पोटेंशियल डिफरेंस, अब आप आगे पढ़ते ही नहीं हो क्वेश्चन, आप बता दोगे वोल्ट मीटर तुरंत। आया ना आपके दिमाग में भी, कुछ बच्चों के दिमाग में कि वोल्ट मीटर बता देंगे। सुनो भाई, वोल्ट मीटर क्या करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है, मेंटेन नहीं करता है। अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करना है तो आपको बैटरी लगानी होगी, समझे ना। वोल्ट मीटर क्या करता है, वोल्ट मीटर पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है बच्चों। वोल्ट मीटर क्या करता है, वोल्ट मीटर बच्चों, वोल्ट मीटर क्या करता है, मेजर्स,
मेजर करता है।
हाँ मेजर्स पीडी, पीडी का मतलब पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है। और अगर तुम्हें बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करवाना हो, पोटेंशियल डिफरेंस को क्या करना हो, पोटेंशियल डिफरेंस टू टू, हाँ तो बैटरी लगाओगे ना भाई, to maintain, to maintain potential difference we will use battery. तो ये अंतर बच्चों आप समझ लीजिएगा एग्जाम में, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन पढ़ते ही आप फटाफट जवाब दे रहे हो उल्टा सीधा वहां पर, नहीं, ठीक है। तो बच्चों name the device that helps to maintain लिखा हुआ है, तो मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं बच्चों, यहाँ पर बैटरी यूज करते हैं। कोई डाउट है बताइए, ठीक है ना।
और सेल भी हो सकता है ना?
हाँ सेल भी हो सकता है, ठीक है बच्चों। एक डिवाइस उसने पूछी, आप सेल लिख दो या बैटरी लिख दो। जनरली प्रैक्टिकल सर्किट्स में हम लोग बैटरी यूज करते हैं, क्योंकि भाई बैटरी क्या होता है, दो या दो से ज्यादा सेल्स का कॉम्बिनेशन क्या कहलाता है, बैटरी, है ना। दो या दो से ज्यादा सेल लगाओगे तो बैटरी कहलाता है, ये आपने क्लास में पढ़ा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। चलिए अब हम आगे बढ़े, कर सकते हो बच्चों उसको आप आराम से, ठीक है। चलो चलो आ जाओ फटाफट अब। अच्छा <clears throat> थोड़ा सा मैं यहाँ पर यह भी बताना चाहता हूँ बच्चों इस क्वेश्चन में आपका, ठीक है ना, कि बैटरी पोटेंशियल डिफरेंस को कैसे मेंटेन करती है, वो भी थोड़ा सा आप समझ लीजिए, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि बैटरी पोटेंशियल डिफरेंस को कैसे मेंटेन करती है। बैटरी के बारे में पूछेगा चाहे सेल के बारे में पूछेगा, तो आप एक सेल से समझ लो, बैटरी का आप एक्सप्लेन कर देना। ये एक सेल होता है बच्चों इस तरीके से, ठीक, इधर होता है पॉजिटिव, इधर होता है नेगेटिव। तो होता क्या, अंदर केमिकल रिएक्शन चलती रहती है, जल्दी जल्दी सुन लो, अंदर क्या चलती रहती है बताओ, केमिकल रिएक्शन। तो अंदर केमिकल रिएक्शन चलती रहती है तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन वहाँ होता रहता है, ठीक है ना। तो उसकी आप टेंशन छोड़ो, ऑक्सीडेशन का मतलब इलेक्ट्रॉन निकलते रहते हैं, ऐसे आप समझो। तो जहाँ माइनस है ना, यहाँ सारे इलेक्ट्रॉन इस तरीके से बैठे हुए हैं, ऐसे आप समझो, इस तरीके से सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ बैठे हुए हैं, ऐसे आप समझो शॉर्ट में, ठीक। अब जैसे ही आप क्या करोगे, एक इलेक्ट्रिक वायर लगाओगे, यहाँ आपने बल्ब लगाया, ठीक, और ये वायर लाके यहाँ पे टच कराया पॉजिटिव वाले में, ठीक है। पॉजिटिव का मतलब एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन, और जहाँ नेगेटिव है वहाँ बहुत सारे इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं इस तरीके से एक साथ। भरे क्यों हैं अंदर भैया, रिएक्शन हो रही है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन, जब भी ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वहाँ पर। सुन लीजिए बस मोटी मोटी बात, तो इलेक्ट्रॉन सारे बेचारे इधर बैठे हुए हैं, ठीक है। जैसे ही आप वायर यहाँ से लाके यहाँ टच कराओगे, सारे इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को वैसे ही पुश कर रहे हैं, सबके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, एक दूसरे को सब धक्का मार रहे हैं। ये ठीक उसी तरीके से जैसे कि एक कमरे में बहुत सारे लड़के बंद हैं और अचानक दरवाजा खुल जाए तो फटाक से सारे बच्चे बाहर भागेंगे, तो वही चीज है, ये सारे बच्चे यहाँ बैठे हैं, सारे इलेक्ट्रॉन्स ऐसे भरे बैठे हैं। अभी जैसे ही आप तार यहाँ पे टच कराओगे, ठीक है बच्चों, सब एक दूसरे को धक्का मार रहे हैं, अब इनको रास्ता मिल जाएगा, तो ये सारे इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में ऐसे फ्लो कर जाएँगे, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ चलते हैं बच्चों, माइनस से प्लस की तरफ, और कन्वेंशनली हम करंट कहाँ से कहाँ मानते हैं, प्लस से माइनस की तरफ। तो इलेक्ट्रिक करंट हमेशा बैटरी के प्लस से माइनस और इलेक्ट्रॉन हमेशा माइनस से प्लस की तरफ। कोई डाउट है? इस तरीके से बैटरी पोटेंशियल डिफरेंस मेजर मतलब मेंटेन रखती है, ओके, ठीक है। तो बहरहाल ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, नहीं तो फिर बहुत लंबा हो जाएगा भाई सब कुछ। अब आ जाओ यहाँ पर, अभी एग्जाम आ रहे हैं बच्चों। नेक्स्ट देखिए, ये सब हमने आपको क्लास में पढ़ाया हुआ है, ठीक है। जिन बच्चों ने लाइव क्लासेस ज्वाइन ज्वाइन करी हुई तो हम लोगों ने इसकी बहुत सारी क्लासेस करी हैं। तो बहरहाल अभी क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए, name the physical quantity which is same in all the resistors when they are connected in series. अब बच्चों ध्यान से क्वेश्चन एकदम आराम से पढ़िएगा। उसने क्या बोला बच्चे, ध्यान से चेक करें, नेम द फिजिकल क्वांटिटी। बच्चों फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बात कर रहा है, तो करंट, पोटेंशियल डिफरेंस, वर्क, ठीक है, चार्ज, ये सब क्या है, फिजिकल क्वांटिटी। तो इसमें से कुछ ना कुछ आपको बताना है। यूनिट के बारे में मत बता देना, कुछ बच्चे इसमें यूनिट एम्पियर बता देते हैं, ऐसा नहीं, ना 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 ना, आपको फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बात करना है। तो वो वाली फिजिकल क्वांटिटी का नाम लिखो which is same in the resistors when they are connected in series. बच्चों सीरीज में कनेक्ट करने पर बच्चों दो ही चीजों के तो बारे में हम बात करते थे, याद है, एक तो पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में बात करते थे और करंट के बारे में बात करते थे। अब बताओ सीरीज में क्या सेम होता है, करंट। भाई सीरीज में क्या सेम होता है, इलेक्ट्रिक करंट। ये लीजिए, सीरीज में इलेक्ट्रिक करंट सेम होता है और पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो जाता है, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस हर एक रेजिस्टेंस में अलग अलग होता है, और पैरेलल में क्या होता है, पैरेलल में हर एक रजिस्टर का जो पैरेलल कनेक्ट रहते हैं, हर एक रजिस्टर का पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है और करंट डिवाइड हो जाता है, याद है? बताइए। ठीक, तो सीरीज में क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट आपका सेम रहता है। ठीक है बच्चे, आगे बढ़िए। अब देखो बच्चों कह रहा है state relationship between one ampere and one coulomb. तो वन एम्पियर और वन कूलॉम में बच्चों रिलेशन लिखना है। तो देखो बच्चों वन एम्पियर किसका यूनिट है बच्चे बताइए? करंट का, इलेक्ट्रिक करंट को आई से दिखाते हो, और वन कूलॉम किसका यूनिट है बच्चों? चार्ज का। ठीक है, चार्ज को आप क्यू से दिखाते हो। ठीक है बच्चों, अब बताइए क्या आपने आई और क्यू में रिलेशन नहीं पढ़ा है अपनी क्लास में? बताइए बच्चों क्या पढ़ा हुआ है उसमें? आपने पढ़ा था फॉर्मूला, हाँ, आई बराबर क्यू बाई टी पढ़ा हुआ है। अब आप खुद दिमाग लगाओ बच्चों, आपको क्वेश्चन में क्या दिया है कि करंट को वन एम्पियर करना है और कूलॉम मतलब चार्ज को, चार्ज को कितना करना है? वन कूलॉम। तो अब आप क्या करोगे, इसको मैं दिखाऊं कहाँ, इसको मैं यहाँ दिखा देता हूँ बच्चों, थोड़ी सी जगह बना देते हैं ना, समझ जाओगे आप। यहाँ पे दिखा दूं, देखो देखो Q is equals to बच्चों आई बाई टी। अब ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, ध्यान से चेक करिए क्या कर रहा हूं मैं अभी, one second. I is equals to Q by T. ठीक, अब सुनो बच्चों, ध्यान दे जरा, कूलॉम, कूलॉम कह रहा हूं सॉरी, इलेक्ट्रिक चार्ज कितना दिया है? वन कूलॉम। ध्यान देना बच्चों, करंट कितना लेके आना है? वन एम्पियर। सही है बच्चों। अब मुझे ये बताओ, आपको समय टाइम को कितना पर करना पड़ेगा? वन सेकेंड। ये आपकी, ये, ये आपकी मजबूरी हो गई, क्योंकि वन अपॉन वन ही तो वन आएगा ना, हमें करंट तो फाइनली वन लाना है ना, क्वेश्चन में वन दिया हुआ है। तो बच्चों टाइम को आपको वन सेकेंड करना पड़ेगा, एस का मतलब सेकेंड, समझ गए। तो वन एम्पियर का वन कूलॉम के साथ क्या रिलेशन है? One ampere is equal to one coulomb by one second. ठीक है, बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ओके, अभी इस बात का क्या मतलब है? इस बात का ये मतलब है कि भैया ये वन एम्पियर की डेफिनेशन है कि वन एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट कितना होता है। तो ये भी सुन लो ध्यान से, वन एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट कितना होता है? तो जवाब है जब किसी वायर के किसी क्रॉस सेक्शन एरिया से किसी दिए गए पॉइंट से एक सेकंड में एक कूलॉम चार्ज फ्लो कर जाए। सुन लो ध्यान से बच्चों, थोड़ा फील आ जाएगा आपको। वन एम्पियर करंट कितना होता है? तो जवाब है ये कोई वायर है, वायर के सामने ऐसे खड़े हो जाओ, अरे भाई सोचो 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 सोचो, ठीक, और इसका कोई पॉइंट है और यहां से करंट निकल रहा है, यहां से करंट निकल रहा है, ठीक है, तो वो वन एम्पियर करंट कब माना जाएगा? तो जवाब है जब एक सेकंड में यहां से कितने चार्ज निकले, वन कूलॉम, समझ गए, ठीक। ये किसी पॉइंट से जब एक सेकंड में कितने चार्ज पास हो रहे हो बच्चों, वन कूलॉम, तो हम बोलते हैं कि हाँ भैया इस वायर में वन एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है, समझ गए। और एक बात और बता देता हूं आपके फील के लिए बच्चों, मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था, अगर आपको याद हो, कल की क्लास में मैंने बताया था, जिनको नहीं पता है ध्यान से सुन लेंगे स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था बच्चों वन कूलॉम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, six point two five into ten to the power eighteen electron, रट लो बिल्कुल। ओके बच्चों, वन कूलॉम चार्ज को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं बताइए, six point two five into ten to the power eighteen electrons, बिल्कुल याद कर लीजिएगा। फिर से ध्यान से सुनिए, वन कूलॉम चार्ज होता है ना भाई, चार्ज किसके पास होता है, इलेक्ट्रॉन्स के पास होता है, सही है ना। तो एक कूलॉम चार्ज को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं, six point two five into ten to the power eighteen electron. जब यानी कि जब हम बोल रहे हैं कि <clears throat> इस वायर में वन एम्पियर की करंट फ्लो कर रही है, यानी कि वन सेकंड में वन कूलॉम चार्ज निकल रहा है इसमें से, यानी कि वन सेकंड में इतने स-, वन कूलम चार्ज निकलने का मतलब वन सेकंड में इतने सारे इलेक्ट्रॉन पास हो रहे हैं, समझे वन एम्पियर करंट का मतलब? ठीक है, आपने पढ़ा है ना इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, flow of charges, electric charges, कौन से चार्जेस, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो भैया वन एम्पियर करंट का मतलब है एक सेकंड में एक कूलम चार्ज फ्लो हो रहा है, मतलब एक सेकंड में यहां से इतने सारे इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, कितने, इतने, समझ गए? तो ये होता है वन एम्पियर का मतलब। बहरहाल अब हम वापस आते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, आ जाइए बच्चों फटाफट। चलिए तो बच्चे ये हो गया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए स्टूडेंट्स, अब देखो बच्चों, फिर उसने आपसे सवाल पूछा state in brief the meaning of electric circuit. क्यों भाई, इलेक्ट्रिक सर्किट भी नहीं डिफाइन कर पाओगे क्या? इलेक्ट्रिक सर्किट तो आप आराम से कर लोगे बच्चों सभी लोग। हाँ, तो यहाँ एक छोटी सी डेफिनेशन लिखी भाई, इसको पढ़ लो, बाकी आप जहां से पढ़ना हो पढ़ सकते हो। कह रहा close conducting path through which electric current may flow. बस एक क्लोज कंडक्टिंग पाथ होता है जिसके थ्रू करंट फ्लो कर सकता है, ठीक है, वही इलेक्ट्रिक सर्किट कहलाता है। और इसमें कुछ कहानियां लिख देना है कि जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है उसमें डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, स्विच होता है, ठीक है, या आप उसको की लिख सकते हो, ठीक है, एमीटर होता है, वोल्ट मीटर होता है, तमाम चीजें लिख के एक सिंपल सा सर्किट यहाँ पे बना के आप दे दोगे। तो एक सिंपल सा बच्चों क्लोज कंडक्टिंग पाथ दिखा देना, यहाँ बल्ब लगा देना, है ना, एक डायग्राम जरूर बना देना, ठीक, यहाँ एमीटर लगा देना, ठीक, यहाँ एक छोटा सा सेल या बैटरी लगा देना, ठीक है स्टूडेंट्स, और एक छोटा सा बच्चों कहीं पर स्विच लगा दीजिएगा, ठीक है, ये इस तरीके से यहाँ पे लगा दें, समझ जाना, ठीक, ये इस तरीके से, ये लीजिए एक की लगा के इसको क्लोज कर देना, ठीक है बच्चों, प्लस हो गया, माइनस हो गया, ठीक, यहाँ एमीटर लिखना, और ध्यान सुनो, यहाँ से करंट निकालोगे आई। बच्चों मैंने कल आपको बताया था कि करंट हायर पोटेंशियल से हमेशा कहाँ फ्लो करता है, लोअर पोटेंशियल, तो एमीटर में यहाँ प्लस लगाएंगे और यहाँ माइनस, क्योंकि करंट ऐसे जा रहा है ना, हायर, प्लस का मतलब हायर पोटेंशियल, माइनस का मतलब लोअर, तो प्लस से माइनस, ऐसा मत कर देना भैया कि माइनस यहाँ लगा दिया और प्लस लगा दिया, तो माइनस से प्लस थोड़ी ना जाएगा, प्लस से माइनस, हायर से लोअर जाएगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है। जैसे कि अभी मैं आपको एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जवाब दीजिएगा, रुक जाइए। तो करंट फिर यहाँ आएगा, फिर यहाँ से जाएगा, ये देखिए इस तरीके से ग्लो करेगा, है ना, और ये, ठीक है, तो ये आपका हो गया कंप्लीट सर्किट। अब वोल्ट मीटर हमने नहीं लगाया है इसमें, अगर आप चाहो तो इस बल्ब के अक्रॉस आप वोल्ट मीटर लगा सकते हो ऐसे, तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस पता चल जाएगा, बल्ब के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। और वोल्ट मीटर में भी वही कहानी है, जिधर से करंट आ रहा है, लेफ्ट से करंट आ रहा है तो लेफ्ट में प्लस, हायर से लोअर, ऐसा सोचो, ठीक है। कोई डाउट है बताइए, ठीक, ओके, हाँ, तो ये चीज हो गई, यहां प्लस और यहां माइनस मत लगा देना, ठीक। अच्छा एक चीज और सुन लो बच्चों, आपको एग्जाम में करेक्शन के लिए डायग्राम आता है ना, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्वेश्चन में दिया हुआ। <clears throat> देखिए करेक्शन के लिए कैसा डायग्राम आएगा बच्चों, ऐसे करके एमीटर बना देगा आपको, वोल्ट मीटर का तो नहीं आएगा लेकिन एमीटर का करेक्शन आएगा। कैसे, ये देखिए ऐसे और ऐसे करके वायर लगा दिए, ठीक, ये देखिए ये ऐसे करंट जा रहा है, ठीक। और दूसरा डायग्राम बच्चों ये वाला देखिए, ये लीजिए, इधर एमीटर। अब बच्चों इसमें आपको प्लस और माइनस का साइन लगा के देंगे और आपको पहचानना होगा कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक। ध्यान सुनो, एक में लगा देगा प्लस से माइनस और एक में लगा देगा माइनस से प्लस। बताइए बच्चों, फर्स्ट वाला डायग्राम सही है या सेकंड वाला डायग्राम सही है? कौन सा एमीटर का सिंबल सही है बताइए। और ये करंट जा रहा है, बताइए कौन सा सही है?
सेकंड वाला।
सेकंड वाला कैसे सही हो जाएगा बताओ? सेकंड वाला कैसे सही हो जाएगा? करंट यहाँ पे देखो, ये इलेक्ट्रिक करंट जा रहा है, माइनस से प्लस जाएगा क्या करंट बताओ? लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल जाता है करंट, बताइए कभी क्या पढ़ा है? करंट हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल जाएगा ना भाई, प्लस का मतलब हायर पोटेंशियल।
सर कन्वेंशनल करंट है ना सेकंड वाला।
हाँ क्या हो जाएगा सेकंड वाले में?
कन्वेंशनल करंट है ना सर सेकंड वाला।
अरे भाई कन्वेंशनल करंट तो है, हाँ वो कन्वेंशनल करंट ही है, जो कन्वेंशनल करंट आप इलेक्ट्रिक सर्किट में आउटर सर्किट में पढ़ते हो वही है। वो करंट हमेशा कहाँ से कहाँ जाता है? प्लस से माइनस की तरफ ना, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल जाता है भाई करंट।
यस
अरे इलेक्ट्रिक करंट हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल जाता है भाई, प्लस होता है हायर पोटेंशियल, प्लस का साइन किसको बताता है? हायर पोटेंशियल को, और माइनस का साइन किसको बताता है? लोअर पोटेंशियल को। समझ में आई बात कि नहीं आई बताइए? तो प्लस से कहाँ जाएगा? माइनस, तो ये वाला सही है ना बेटा, हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल। कोई डाउट है बताइए? अब आया?
नो सर।
हाँ तो ये वाला सही है और ये हो गया गलत। ये तो भाई एग्जाम में क्वेश्चन आता है करेक्शन के लिए, गलत मत कर देना, ठीक। चलो बहुत बढ़िया, ये बात भी आप लोग को आ गई है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आ जाइए बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन में, कह रहा नेम द फिजिकल क्वांटिटी। ध्यान दे बच्चों, name the physical quantity whose unit is volt per ampere. अब ध्यान से सुनो, बिल्कुल आराम से, देखते एकदम जवाब नहीं देना है, ठीक। पहले समझ लो, सोच लो, उस फिजिकल क्वांटिटी का नाम बताइए जिसकी यूनिट क्या है, वोल्ट पर एम्पियर है। तो बच्चों उसने देखो कैसे दिया सवाल, तो हम कैसे करेंगे एग्जाम में। देखो उसने बच्चों आपको दिया क्या, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, उसने दिया वोल्ट पर एम्पियर, है ना, ऐसे करके दे दिया उसने। अब मैं सोचूँगा, क्या सोचूँगा मैं बताओ कि वोल्ट किसको बताता है, कौन सी फिजिकल क्वांटिटी को वोल्ट बताता है, यानी कौन सी फिजिकल क्वांटिटी का वो है यूनिट, ये किसका है, पोटेंशियल डिफरेंस का, ठीक। तो इसकी जगह मैं इसकी फिजिकल क्वांटिटी लिखूँगा पोटेंशियल डिफरेंस वी, और एम्पियर, एम्पियर कौन सी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट है, करंट का, तो इसकी जगह मैं आई लिखूँगा। अब बताओ वी अपॉन आई क्या होता है, आर नहीं होता है, क्यों भाई? ओम्स लॉ से आपने रिजल्ट पढ़ा था ओम्स लॉ का, V is equal to I R, तो यहाँ से आर की वैल्यू निकालोगे वी अपॉन आई आ जाएगा। तो अब बताइए वोल्ट पर एम्पियर किसको बता रहा होगा, किसकी यूनिट होगी, रेजिस्टेंस की। आया कि नहीं आया बताइए, आया कि नहीं आया? और सुनो, इसी वोल्ट पर एम्पियर को ही, अब आप बोलोगे सर रेजिस्टेंस की यूनिट तो सर हमने ओम पढ़ी थी। अरे भाई इसी वोल्ट पर एम्पियर को ही तो ओम बोला जाता है, सही है, इसी वोल्ट पर एम्पियर को तो ओम बोला जाता है। तो उन्होंने अगर ओम दे देते अगर आपको, तब तो तुम आराम से पहचान जाते ना ओम। अगर बोल देते कि वो वाली फिजिकल क्वांटिटी बताओ जिसका यूनिट ओम है, तब तो तुम कर ही लेते, रेजिस्टेंस बता देते। तो उसने थोड़ा घुमा के दिया, टेंशन मत लो। वोल्ट पर एम्पियर दे दिया तो वोल्ट की जगह उसकी फिजिकल, मतलब वोल्ट जिस यूनिट, जिस भी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट है उसको लिखा, और एम्पियर जिसका उसको लिखा, वी अपॉन आई चेक कर लिया, आर होता है तो आर एक फिजिकल क्वांटिटी जिसकी यूनिट वोल्ट पर एम्पियर होती है या ओम होती है, वोल्ट पर एम्पियर को ही ओम बोलते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, रेजिस्टेंस। कोई डाउट है बताइए?
आ जाएगा। अब आगे की कहानी सुनो बच्चों, एक बहुत ही आसान सा सवाल आपको इन्होंने दिया एक नंबर में, ध्यान से चेक करिए बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया इन्होंने, क्वेश्चन नंबर एट यदि आप देखोगे तो आपको क्या बोलता है बच्चों, यहाँ से कह रहा है चार्ज ऑफ 150 कूलॉम बच्चों, तो बच्चों क्यू का वैल्यू कितना दिया 150 कूलॉम, यस और नो, कैपिटल सी का मतलब coulomb, flows through a wire in one minute. बच्चों टाइम कितना दिया बताइए, टाइम कितना दिया है वन मिनट। बच्चों ध्यान दें, टाइम को किसमें रखा जाता है, सेकंड में। टाइम का ऐसा यूनिट तो भाई सेकंड में होता है, हाँ, लेकिन ध्यान रहे जब आप इलेक्ट्रिक पावर वाला को, जब आप सॉरी इलेक्ट्रिकल एनर्जी वाला कमर्शियल इलेक्ट्रिकल एनर्जी वाले क्वेश्चन करोगे ना किलोवाट आवर वाले, तब आपको टाइम को आर में रखना है, तो वो सवाल कराएँगे तो वो बात की बात है, ठीक है। कल रिवीजन कराया था तो बताया था, लेकिन यहाँ पर टाइम आप किसमें रखोगे, सेकंड में। तो वन मिनट में कितने सेकंड होते हैं बताइए, सिक्सटी होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब उन्होंने क्या कहा, फाइंड द इलेक्ट्रिक करंट। अब बच्चों, बच्चों का खेल है ये तो, आई बराबर क्या लगा दोगे, क्यू बाई टी, नहीं लगा पाओगे बताओ, क्यू, क्यू कितना है 150 कूलॉम और टाइम कितना है बच्चों 60। याद रखिएगा चार्ज को कूलॉम में रखोगे, टाइम को सेकंड में रखोगे बेटा, तो आंसर आएगा किसमें, एम्पियर में। जीरो से जीरो गया बच्चों, पंद्रह को छह से डिवाइड करो कितना आ जाएगा, दो दशमलव पांच एम्पियर। कैपिटल ए से लिख देना एम्पियर। आ गया कि नहीं आया बताइए, सही है। अगला सवाल आ जाओ बेटा, गलत मत कर देना कैलकुलेशन एग्जाम में, ठीक है, बड़े आसान आसान सवाल हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो बच्चों, ये वाला जो सवाल है ये मैं आपको अच्छी तरीके से समझाना चाहता हूं, सुन लो ध्यान से। पहले क्वेश्चन पढ़ लो, दो तीन बार क्वेश्चन पढ़ लो। Very good very good question है ये। इसके लिए मैं आपको ले चलूंगा ग्रीन बोर्ड पे। ये अच्छा सवाल है बच्चों, कह रहा है कि a given length of a wire is double of itself. ध्यान देना, अब यहां तुम कंफ्यूज हो जाओगे। A given wire of a given length of wire is double, बच्चों गिवन लेंथ है, सुन लेना ध्यान से, गिवन लेंथ है, कह रहा है इज डबल इटसेल्फ, तो बेटा गिवन लेंथ है ना, मतलब समझो लेंथ गिवन है, लो ये लो गिवन लेंथ है, इसी को डबल करना है, लो डबल करो, करा डबल। अब बच्चों एक बात बताओ, देखो बहुत सारे लोगों को तो यही नहीं पता होगा क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है, तो पहले आप ये समझ लो क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है। बच्चों ये वायर है मान लो, ये जो दिख रहा है एरिया, ब्रश लेके ये वाले सर्कल को पेंट करो, यही इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, ठीक है ना। तो ये इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, अब समझ गए होगे, ठीक। तो ये इसकी लेंथ है और ये क्या है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया, ठीक। अब ध्यान से सुनिएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया अभी भी जिसको नहीं समझ में आया तो भिंडी जो होती भिंडी सब्जी है ना, लेडी फिंगर, तो उसको आप कट करो और जब भिंडी को आप कट करोगे तो ये जो उसका सर्कुलर सरफेस एरिया दिखाई पड़ेगा, यही क्या होता है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया। तो वायर का भी क्रॉस सेक्शन एरिया यही होता है, जूम करके दिखा रहा हूं, समझ गए होगे। अब मेरी बात ध्यान से सुनो बच्चों, एक गिवन लेंथ है, लो गिवन लेंथ है बच्चों, इसको डबल करो, करो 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 करो, ये जैसे ही डबल करोगे लेंथ कितनी हो जाएगी इसकी, हाफ हो गई कि नहीं हो गई बताओ, लेंथ हाफ हो गई और क्रॉस सेक्शन एरिया कितना हो जाएगा बताओ, क्रॉस सेक्शन एरिया कितना हो जाएगा बताओ,
डबल।
डबल आया कि नहीं आया बताइए, ठीक।
ये देखिए, ये इस तरीके से एक लेंथ है, गिवन लेंथ है, ओके एल।
हाँ।
अब ध्यान देना मेरी बात बच्चों, ठीक, यहीं पे बता दे रहे हैं। चलो इसको डबल करो, तो एक बार डबल करोगे तो क्रॉस सेक्शन एरिया ऐसे डबल हो जाएगा और लेंथ हो जाएगी हाफ। क्यों बच्चों, अब लेंथ कितनी होगी इसकी, एल बाई टू। आया कि नहीं आया बताओ? पहले इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना था, ए, अब क्रॉस सेक्शन एरिया कितना हो गया, डबल। डबल का मतलब क्या होता है, टू ए होता है। ये लीजिए, ठीक है। अब सुनिए ध्यान से, यानी कि ये ओरिजिनल वायर है आपका, ये क्या है आपका, ओरिजिनल वायर है, गिवन लेंथ एल का। हाँ ये ओरिजिनल वायर है, ध्यान देंगे स्टूडेंट सभी बच्चे, ठीक। ये पहली एक्टिविटी क्या कर दी उसने, एक बार डबल किया, उसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है this process is repeated again, यही प्रोसेस दोबारा रिपीट किया। अब बताओ जरा, यही प्रोसेस जब दोबारा रिपीट करोगे, बिल्कुल तसल्ली से करना, सुन लो ध्यान से। ये था, ऐसे किया, हाँ ये देखिए लेंथ हो गई हाफ, पहली बार जब किया क्रॉस सेक्शन एरिया डबल, फिर से डबल करोगे, रिपीटेड प्रोसेस अगेन, ये ये लीजिए, जब फिर से करोगे तो भाई जितनी लेंथ थी, कितनी थी एल बाई टू, इसका भी हाफ कर दो और एरिया को फिर से टू से मल्टीप्लाई कर दो, सही है।
फोर टाइम्स
तो अब कंडीशन कैसी दिखाई पड़ेगी बच्चों, जो न्यू कंडीशन होगी, ये उसने फर्स्ट स्टेप में किया और सेकंड स्टेप में प्रोसेस को रिपीट कर दिया बच्चों। तो ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, अब कुछ ऐसा डायग्राम बनेगा, ए ये देखिए इस तरीके से, मेरे ख्याल से आप समझ रहे होंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा, ये इस तरीके से, ये लीजिए स्टूडेंट्स। अब मेरी बात ध्यान से सुन लेना, इसकी जो लेंथ थी इसका भी हाफ करो, एल बाई टू का हाफ करोगे एल बाई फोर आएगा, जिसको नहीं पता सुन लो, हाफ करने का मतलब वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई करना होता है, हाफ करने का मतलब क्या होता है, वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई करना होता है, तो L into one, L two two the four, लो अब हो गई लेंथ कितनी बच्चों, एल बाई फोर, सही है। और एरिया को बच्चों फिर से डबल करो, टू ए का डबल कितना होता है, फोर ए, चेक कर लो, अरे टू ए को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर ए, तो इसका एरिया कितना हो गया अब, फोर ए। तो बच्चों आप सवाल पढ़ लीजिए, कह रहा by what factor does the resistance of the wire changes, मतलब समझो वो कह रहा है कि इस वायर जो फाइनल आपको कंडीशन मिली इसका रेजिस्टेंस आपको कंपेयर करना है किसके साथ, इसके साथ, ओरिजिनल वाले के साथ। तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, माना कि माना कि बच्चों जो ओरिजिनल वाला वायर था उसका रेजिस्टेंस था आर, ठीक है। आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्चों, एक बात बताइए, कल हमने आपको रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पढ़ाया था बच्चों, यदि आपको याद हो तो हमने आपको पढ़ाया था रेजिस्टेंस का formula R is equals to rho L by A, याद है? एल लेंथ होता है, ए क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, रो होती है उसकी रेजिस्टिविटी। और सुन लो, रो मटेरियल पे डिपेंड करता है और टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, रो जो होता है, ठीक है। अब बताओ क्या मटेरियल यहां से आने में चेंज किया आपने? नहीं, ये भी वही कॉपर की तार है, ये भी, तो मटेरियल चेंज नहीं हुआ। अगर कॉपर की थी तो कॉपर की है, एल्यूमिनियम की तो एल्यूमिनियम की, यानी कि रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी, बाकी सब कुछ चेंज हो जाएगा। तो सुनो, पहले इसका रेजिस्टेंस देखो, इसका रेजिस्टेंस कितना लिखोगे, R is equals to rho की जगह रो और एल बाय ए, ये लीजिए, सही है। और इसका रेजिस्टेंस जब लिखोगे बहुत सावधानी से लिखना, सुन लो ध्यान से मेरी बात बच्चों, इसका रेजिस्टेंस आर डैश या आर न्यू कर दो, is equals to क्या करोगे बताओ, रो की जगह तो रो लिखोगे, क्या मैंने सही कहा भाई? रेजिस्टिविटी थोड़ी ना चेंज हो जाएगी, लेकिन ध्यान रहे स्टूडेंट्स, अब लेंथ की जगह कितना लिखेंगे, एल बाय फोर, क्या मैं सही हूँ, चेक कर लीजिए भाई। अब एल कितना हो गया, एल बाय फोर, तो एल की जगह तुम एल बाय फोर चिपकाओगे और अपॉन में एरिया, एरिया की जगह तुम फोर ए चिपकाओगे। आया कि नहीं आया बताओ?
आया।
आया। अब ध्यान से सुनिएगा, गलत मत करके आ जाना एग्जाम में, ठीक। अब ध्यान सुनो मेरी बात बच्चों, ध्यान से सुन लेना, ध्यान से। अब इसको थोड़ा सॉल्व करो, इतनी तो मैथ्स तुम्हें आती है, इतने पढ़े लिखे हो। रो ये फोर आके नीचे मल्टीप्लाई करेगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ऊपर बच्चों एल बचेगा और नीचे बचेगा सिक्सटीन और ए, ठीक, ये हो गया। अब कुछ लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाएँगे कि सर इसको कैसे सॉल्व करें। सुनो भैया, ज्यादा टेंशन मत लो, आप क्या करो मैं बताऊँ, ध्यान से समझो। ये जो नीचे सिक्सटीन लिखा है इसको आप क्या कर सकते हो, देखो सब कुछ मल्टीप्लीकेशन में, तो rho into L by A को अलग कर लो, हमेशा ऐसा किया करो, रो एल बाय ए को अलग कर लो और जो नीचे सिक्सटीन है उसको आगे वन बाय सिक्सटीन लिख दो। ये कुछ लोग को पक्का नहीं समझ में आया होगा। सुनो, क्यों टेंशन ले रहे हो, एक बात बताओ, one upon sixteen into rho L by A करोगे, सिक्सटीन इंटू ए वापस भाई नीचे वाला नीचे वाले से मल्टीप्लाई करेगा, ऊपर वाला ऊपर वाले से, बताओ तो सिक्सटीन इंटू ए वापस सिक्सटीन ए आ जाएगा और वन इंटू रो एल तो वापस रो एल नहीं आ जाएगा, बताओ नहीं आया? हाँ बस, अब जिसको नहीं आया, क्यों भाई कार्तिक नहीं आया क्या बताइए?
आया।
देखो सुनो, जिसको नहीं आया सुन लो, अगर एक्स बाय फोर लिखा है तो तुम इसको one by four into X लिख सकते हो, बस इतना समझ लो, ठीक। अगर कहीं लिखा है एम एन बाय सिक्सटीन लिखा है तो तुम इसको one by sixteen into M N लिख सकते हो। अब बताओ ये क्या लिखा है एक तरीके से, रो एल बाय सिक्सटीन ए, तो वन बाय सिक्सटीन को आगे करोगे रो एल बाय ए, मेरे ख्याल से अब आ गया होगा, ठीक। तो ज्यादा टेंशन मत लो, अब ध्यान से चेक करो बच्चों, एक बात बताओ, ध्यान से चेक करना, ये वन बाय सिक्सटीन तो ऐसे ही रहेगा, ठीक, और इनटू में इनटू में बच्चों इसकी जगह तुम क्या लिख सकते हो, ध्यान से चेक करो, ये इक्वेशन नंबर वन थी, रो एल बाई ए की जगह क्या लिख सकते हो, आर लिख सकते हो, ठीक। तो रो एल बाई ए की जगह तुम आर लिखोगे, यस और नो बताओ, लिख सकते हो, सही है ना। अब ध्यान सुनो, देखो तो अब क्या हुआ बताओ, आर न्यू जो हो गया, न्यू रेजिस्टेंस जो आया आपके सामने ही आया, मैंने कुछ नहीं किया, R new is equals to क्या आ रहा है, one by sixteen into R, ये लीजिए one by sixteen into R का मतलब आर बाई सिक्सटीन है ना। आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हो, वन बाई सिक्सटीन टाइम्स का मतलब मल्टीप्लाई, यानी कि जितना रेजिस्टेंस पहले था उसका कितना हो गया, वन बाई सिक्सटीन टाइम्स हो गया, यस और नो बताइए। तो न्यू रेजिस्टेंस कितना हो गया बच्चों, न्यू रेजिस्टेंस कह रहा है by what factor does the resistance of the wire changes, so the new resistance becomes one by sixteen of the former. Former मतलब जितना रेजिस्टेंस पहले था उसका वन बाय सिक्सटीन टाइम्स हो गया। कोई डाउट है बताइए, कोई डाउट है बताइए?
नहीं।
क्या मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलूं? अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो आप ले सकते हो।
कर लिया भैया।
कर लिया, वेरी गुड। अब देखिए स्टूडेंट्स आ जाइए जरा फटाफट, देखिए यहाँ पर आ जाइए, क्या यही आंसर लिखा है स्टूडेंट्स? आइए फटाफट देखिए, क्या यही लिखा है, R is equal to R by sixteen और ब्रैकेट में डिक्रीजेस लिखा है। क्यों भाई? जब आप वन बाई सिक्सटीन हो गया भाई तो एक तरीके से सिक्सटीन से तुम डिवाइड कर रहे हो ना, पहले जितना था उसको सिक्सटीन से डिवाइड कर रहे हो, तो जब किसी चीज को डिवाइड कर रहे हो तो डिक्रीज ही तो हो जाएगा, तो सोलह गुना वो डिक्रीज हो गया, सिक्सटीन टाइम्स डिक्रीज हो गया, ये चीज है। वन बाई सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करने का मतलब सिक्सटीन टाइम्स डिक्रीज हो गया, जितना रेजिस्टेंस पहले था, ठीक। जैसे एग्जांपल के तौर पे तुमको हम बता दे रहे हैं ताकि थोड़ा तुम फील फील कर लो, है ना। मान लो मान लो मान लो मान लो, मानने में क्या जा रहा है, मान लो बच्चों पहले रेजिस्टेंस था चौसठ ओम, सिक्सटी फोर ओम, तो अब जो न्यू रेजिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, आर बाय सिक्सटीन। फील कराने के लिए बता रहा हूं, पहले कितना था सिक्सटी फोर, आर का वैल्यू सिक्सटी फोर था, सिक्सटीन से डिवाइड अब चार ओम हो जाएगा, बस यही बता रहा हूं, समझ गए? ये समझाने के लिए बताया था, बस दिल पे मत ले लेना, पता लगा एग्जाम्पल लिख के चले आओ एग्जाम में, ठीक। चलो अब आ जाओ बच्चों, क्वेश्चन नंबर हमने कौन सा कर लिया यहाँ पर, नाइन कर लिया। अब आ जाइए स्टूडेंट्स फटाफट बच्चों, <clears throat> क्वेश्चन नंबर टेन के लिए, क्वेश्चन नंबर टेन के लिए एक बार फिर से मैं आपको रिवीजन यहाँ कराना चाहता हूँ बच्चों, ध्यान से चेक करें। क्वेश्चन नंबर टेन के लिए तो मैं आपको ले चलूँगा अपने व्हाइट बोर्ड पे, ठीक है स्टूडेंट्स। आ जाइए फटाफट क्वेश्चन नंबर टेन के लिए आप <clears throat> देखिए एक बार फिर से याद दिलाऊँगा मैं आपको। क्वेश्चन नंबर टेन के लिए आ जाइए फटाफट यहाँ पर पहले। देखो बच्चों, बच्चों एग्जाम में दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स फटाफट। देखिए बच्चों, ये ओम्स लॉ का ग्राफ आ जाएगा, कैसे, ध्यान से सुनिए। पोटेंशियल डिफरेंस एक बार आपको देगा वाई एक्सेस पे, करंट देगा आपको एक्स एक्सेस पे, सुन लो ध्यान से, ठीक। और ग्राफ आएगा इस तरीके का, कैसा, ये ऐसे, ठीक। तो ये इसका ग्राफ है। अब सुनो जरा ध्यान से, इस ग्राफ का जो स्लोप होता है, ध्यान से सुन लीजिएगा बच्चों, इस ग्राफ का जो स्लोप होता है, स्लोप क्या होता है कुछ लोगों को नहीं पता है, तो ये जो ग्राफ आ रहा है वीआई कर्व, इसको वीआई ग्राफ बोलते हैं, ठीक है ना। ये यहाँ से जितना एंगल बना रहा है, ये वाला जो एंगल है यही स्लोप होता है, सुन लो ध्यान से, यही एंगल क्या होता है बच्चों, स्लोप होता है। सुन लो वी आई ग्राफ का, लेकिन शर्त है, ध्यान रखिएगा जरा, पूरा कॉन्सेप्ट बताऊँगा, ठीक है ना। शर्त यह है कि वी कहां होना चाहिए, वाई एक्सेस पे, और आई कहां होना चाहिए, एक्स एक्सेस पे। अगर ऐसा है तो बच्चों जो स्लोप होता है वही रेजिस्टेंस को बताता है। तो स्लोप क्या बताता है बच्चों, स्लोप किसको बताता है बताइए?
रेजिस्टेंस
हाँ, रेजिस्टेंस को बताता है, याद रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। यानी कि आर बराबर वी बाय आई को बताता है ये, ठीक, याद रखिएगा। जिसका स्लोप जितना ज्यादा उसका रेजिस्टेंस उतना ज्यादा, जिसका स्लोप जितना ज्यादा उसका रेजिस्टेंस उतना ज्यादा। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए जरा हम आपसे एक सवाल पूछते हैं कि यहां पर ध्यान देंगे बच्चों, ये येलो कलर वाला है, मतलब भाई दो कंडक्टर लिए हमने, सपोज ये कॉपर के लिए बनाया हमने, मान लो भाई, मान लो, मान लो ये कॉपर के लिए बनाया बच्चों, और एक ग्राफ बनाया आयरन के लिए, ठीक है। ये देखिए ओम्स लॉ के प्रैक्टिकल में एक ग्राफ बनाया हमने, ये ब्लू वाला बनाया किसके लिए, आयरन के लिए, ठीक है बच्चों। अब बताओ, अब आपके सामने ये बच्चों ध्यान से चेक कर लीजिए, कॉपर का स्लोप जो है वो कम है और ब्लू वाले का स्लोप ज्यादा है, चेक कर लो, ज्यादा एंगल लगा रहा है, ठीक।
आयरन का रेजिस्टेंस ज़्यादा है।
हाँ, तो अब मैं आपसे ये पूछा हूं कि बताओ आयरन का रेजिस्टेंस ज्यादा है, आयरन का रेजिस्टेंस सपोज आर वन से दिखाया और कॉपर का रेजिस्टेंस सपोज आर टू से दिखाया, बताइए किसका रेजिस्टेंस ज्यादा है।
तो जवाब है हाँ, जिसका स्लोप ज्यादा होगा उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, तो ये बात आपको पता है। यानी कि बच्चों यहाँ सर, यहाँ से आएगा R one is greater than R two, exam में लिख के आओगे, ठीक है, आ गया। लेकिन बच्चों ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा यहीं पर वेरी इंपॉर्टेंट, यहीं पे आपको ग्राफ पलट देगा एग्जाम में। कैसे पलट देगा? वी को रख देगा एक्स एक्सिस पे और आई को रख देगा वाई एक्सिस पे। फिर आपको जो है सावधानी रखनी है, यानी कि जैसे एग्जाम में क्वेश्चन पेपर मिलेगा तुरंत आपको ये चेक करना है कि वी कहाँ है। सुन लो, अगर वी होगा वाई एक्सिस पे तब तो नॉर्मल कंडीशन है, मतलब जिसका स्लोप ज्यादा उसका रेजिस्टेंस ज्यादा। लेकिन अगर वी एक्स एक्सिस पे हो गया बच्चों, अगर वी एक्स एक्सिस पे हो गया और आई कहां दे दिया उसने वाई, हाँ, तो यहाँ केस रिवर्स हो जाएगा, मतलब जिसका स्लोप कम होगा ना उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। तो आपको ये वाली चीज याद रखने की जरूरत नहीं, मैं आपको भी करके दिखा दे रहा हूं यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। लेकिन आपको ये वाली चीज हमेशा याद रखनी है, जिसका स्लोप ज्यादा लेकिन वी अगर वाई एक्सिस पे तो उसका रेजिस्टेंस ज्यादा। अब यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर देखिए बच्चों, मान लीजिए दो ग्राफ मैंने आपको फिर से दे दिए, ठीक है बच्चों, ये आर वन रेजिस्टेंस और इसका रेजिस्टेंस कितना आर टू, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हाँ, तो अब ध्यान से बच्चे चेक करेंगे जरा, यहाँ पे हम उसने सवाल पूछा कि ये बताओ आर वन बड़ा कि आर टू, तो चेक कर लो आर टू का स्लोप कम है, कम एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, हाँ, और जो आर वन है वो ज्यादा एंगल बना रहा है, तो इस बार रिवर्स केस हो जाएगा, ठीक, याद रखना। तो यहां पर आर टू बड़ा हो जाएगा, जिसका स्लोप कम, जब वी एक्स एक्सिस पे आता है तो जिसका स्लोप कम उसका रेजिस्टेंस ज्यादा। ये लीजिए, आया कि नहीं आया बताइए, सही है? तो ये चीज हो गया। और सुनो सवाल यहीं पर, जो क्योंकि, क्योंकि जिस सवाल पे आ रहे थे वो सवाल भी हम आपको बताने के लिए इतना बेसिक क्लियर करना पड़ेगा। अब ध्यान सुनो बच्चों, ध्यान सुनिए बच्चों, देखिए कल हमने आपको बताया था और फिर से सुन लो, आपको इतना तो पता होगा टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ता है, जिसको नहीं पता है सुन लो ध्यान से, टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ता है, यानी कि जहां रेजिस्टेंस ज्यादा है ग्राफ में तो आप बोल सकते हो हाँ भैया वहां शायद टेम्परेचर ज्यादा हो, मतलब समझो, या जहां टेम्परेचर ज्यादा है उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, ऐसे आप समझो। बस मैं इतना कहना चाहता हूं, ध्यान से सुनिए बच्चों, कि टेम्परेचर यदि ज्यादा होगा तो रेजिस्टेंस भी ज्यादा माना जाएगा। आ गया कि नहीं आ गया बताओ? आ गया। सवाल देखो, सवाल देखो फटाफट। सवाल क्या है बच्चों, आपको ग्राफ दे देगा ये इस तरीके से, और वाई एक्सेस पे आपको वी दे देगा, एक्स एक्सेस पे आपको आई दे देगा बच्चों, और यहां से देखेंगे फटाफट, ये देखिए दो ग्राफ उसने दे दिया आपको, ठीक, ये लीजिए, और ये दूसरे कलर से एक दे दिया, ठीक है, ये लीजिए। ओके बच्चों, अब ध्यान दें, यहाँ पे टेम्परेचर टी वन है और यहाँ पे टेम्परेचर बच्चों टी टू है। मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा हूं, इस बार रेजिस्टेंस का सवाल नहीं पूछा, ना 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 ना, इस बार टेम्परेचर का सवाल पूछा। बता, पूछ रहा है कौन सा टेम्परेचर बढ़ा है, टी वन बढ़ा है कि टी टू बढ़ा है, बताओ। तो सुन लो, आप टेम्परेचर के बारे में मत सोचो, आप रेजिस्टेंस के बारे में सोचो। भाई देखो, जिसका रेजिस्टेंस बड़ा होगा ना उसका टेम्परेचर भी बड़ा होगा, सही है ना, ये बात मैंने आपको बताई है। अब बताओ इन दोनों में से किस, आप टेम्परेचर का सवाल देगा, आप रेजिस्टेंस के बारे में सोचो, आप अपने मन में ऐसा सोचो कि इसका रेजिस्टेंस है आर वन, मान लो, अरे भाई मान लो, ठीक, इसका रेजिस्टेंस है क्या आर वन, और इसका रेजिस्टेंस कितना है आर टू है। अब मुझे बताइए कि रेजिस्टेंस किसका ज्यादा है। पहले बात तो केस देखो कौन सा है, वी वाई एक्सेस पे और आई एक्स एक्सेस पे, यानी कि ये वाला केस है, यानी कि जिसका स्लोप ज्यादा उसका रेजिस्टेंस ज्यादा, तो आर वन का स्लोप ज्यादा है, चेक कर लो, और आर टू का स्लोप कम है, ये एंगल कम है और ये ज्यादा है। तो बच्चों R one is greater than R two है कि नहीं बताइए। तो इसका मतलब और resistance is proportionate to temperature, ऐसे आप समझ सकते हो। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होता लेकिन प्रोपोर्शनल होता है, टेम्परेचर ज्यादा तो रेजिस्टेंस ज्यादा, तो यानी कि T one is greater than T two. आया कि नहीं आया बताइए, आया कि नहीं आया? ठीक है, लेकिन अभी यही कहानी खत्म नहीं होती है, एक और सवाल आपको देगा तो वो आप एग्जाम में देखिए जरा क्या सवाल देगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, ये देखिए सवाल ये देगा आपको, ये सारे सवाल मैं आपको यहाँ क्लियर कर देता हूँ क्या क्या यहाँ पूछ सकता है। ये लीजिए बच्चों सवाल आ गया, क्या बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस करेगा एक्स एक्सेस पे, आई को करेगा वाई एक्सेस पे, ठीक है स्टूडेंट्स। और सवाल ध्यान से चेक करना, ये एक दो और तीन, ठीक है बच्चों। अब आपको दे देगा यहाँ temperature T one, temperature T two, temperature T three, बोलेगा कि इसको लगाओ आप किसमें, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। कैसे लगा दो इसको, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। कैसे लगा दो इसको, इंक्रीजिंग। इंक्रीजिंग मतलब क्या होता है बच्चों, छोटे से बड़े की तरफ, ठीक है, छोटे से बड़े की तरफ, छोटे से बड़े की तरफ। तो हाँ, अब ध्यान से चेक करो बच्चों, सबसे पहले आप देखो वी एक्स एक्सेस पे है, ठीक, तो सबसे बड़ा टेम्परेचर कौन होगा, तो जवाब जिसका रेजिस्टेंस सबसे बड़ा होगा, तो रेजिस्टेंस उसका बड़ा होगा जिसका स्लोप सबसे कम होगा इस बार, ये वाला केस है ये, ठीक। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ध्यान से चेक करिए बच्चों, समझ लेना, ठीक है, ऐसे ही, अ, क्वेश्चंस आपको जो है मिलेंगे एग्जाम में। ये देखिए बच्चों, देखिए पहले आप रेजिस्टेंस के बारे में सोचो यहाँ पर, ठीक। तो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस किसका होगा, टी थ्री का, यानी कि R three is greater than R two is greater than R one. क्या मैंने सही बोला भाई, आर थ्री का रेजिस्टेंस, अ, सॉरी स्लोप सबसे कम, तो उसका रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा, क्योंकि वी कहाँ है एक्स एक्सिस पे, इसका स्लोप उससे ज्यादा और तीसरे वाले का स्लोप सबसे ज्यादा, तीसरे वाले का स्लोप सबसे ज्यादा, तो उसका रेजिस्टेंस सबसे कम, ठीक। तो यहां से टेम्परेचर भी इसी हिसाब से चलेगा, T three is greater than T two is greater than T one. बस अब ये क्या है, ये तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगा दिया ना आपने, आपको क्या लगाना है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो ऐसे करके सोचने के बाद आप फाइनल आंसर क्या लिखोगे, इंक्रीजिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़े की तरफ, तो सबसे छोटा टेम्परेचर कौन है, टी वन, तो बस फाइनल आंसर ऐसे टी वन, फिर लेस देन लगाओगे यहाँ कि टी वन छोटा है किससे, टी टू से, टी टू छोटा है किससे, टी थ्री से। लो भैया ये जो बॉक्स में बंद है यही आपका आंसर है, T one is less than T two is less than T three, सही है। तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर हो गया, बढ़ते हुए ऑर्डर में छोटे से बड़े की तरफ आ गया सवाल। अब इसके अलावा कुछ नहीं आएगा, समझे। तो मैंने भाई सारे पॉसिबिलिटीज यहाँ डिस्कस आपसे कर ली हैं। अब आ जाइए आप अपने क्वेश्चन पेपर में और देख लीजिए क्वेश्चन पेपर में आपसे यही सवाल पूछा है, ठीक है। आइए यहाँ पर ये लीजिए बच्चों, कह रहा है द वोल्टेज वी आई ग्राफ, अब ध्यान से करो, of a metallic conductor of two different temperature. एक मेटेलिक कंडक्टर है, दो अलग अलग टेम्परेचर पे उस मेटेलिक कंडक्टर के साथ एक्सपेरिमेंट किया गया। हाँ, या, ये भी याद रखना, ये मैं आपको बताना भूल गया कि मटेरियल एक ही होगा, है ना, मतलब कॉपर की तार है तो कॉपर की ही तार है दोनों, लेकिन अलग अलग टेम्परेचर पे उसके साथ एक्सपेरिमेंट किया गया है, ठीक। और आपको पता है कि टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, तो टी वन टी टू पे टेम्परेचर पे एक्सपेरिमेंट करके वी आई ग्राफ बनाया हुआ है। कह रहा है कि at which temperature is the resistance higher. बच्चों कौन से टेम्परेचर पर रेजिस्टेंस हायर है, अब चेक कर लो, वी कहाँ है, वाई एक्सेस पे, आई कहाँ है, एक्स एक्सेस पे। नॉर्मल कंडीशन चलेगी, जिसका स्लोप ज्यादा उसका रेजिस्टेंस ज्यादा, ठीक। तो R one is greater than R two वाला केस है ये, ठीक। ये देखिए आर वन का रेजिस्टेंस बड़ा, are to का छोटा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो टी वन बड़ा और टी टू छोटा, आया कि नहीं आया बताइए, At T one temperature because the slope is greater. कोई डाउट है बताइए? रेजिस्टेंस कहां पर हायर है? टी वन टेम्परेचर पे आ गया होगा। अब तो गलत मत करना, मैंने सारे केस स्टूडेंट्स आपके सामने यहाँ डिस्कस कर दिए हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, तो थोड़ा सा ध्यान से आप करेंगे, करेक्ट। ओके नाउ अब ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 11। ओके, कह रहा है कि through which of the two wires the electric current will flow more easily. अब बच्चों ध्यान से चेक करो, थिक वायर और thin wire of the same material and of the same length and connected to the same source. अब ये सब क्या बात कर दी, समझो जरा, समझो समझो भाई, जगह कहाँ है समझाने के लिए, ध्यान से चेक करो बच्चों। देखो यहीं पे समझाते हैं, देखिए देखो बच्चों क्या क्या दिया इसने, ध्यान से चेक करिए, क्या क्या दिया इसने, कंडीशन कुछ दे के रखा, कह रहा है सेम लेंथ है तो भैया सेम लेंथ ले लो, सेम लेंथ ले लो, ये लो सेम लेंथ ले लिया, एक पतला तार ले लो, ठीक है, उतनी ही लेंथ का एक मोटा तार ले लो, पतला मोटा, ठीक है, ये थिक है, सॉरी ये थिन है पतला, और ये क्या है, थिक है, उसी मटेरियल का तार है और सेम पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि वी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस इसमें लगाया और वी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस देने वाली बैटरी इसमें लगाई, दोनों में पोटेंशियल डिफरेंस सेम लगाया है सर। ध्यान से सुनिए सर, क्यों सर? इसलिए सर क्योंकि सर इलेक्ट्रिक करंट को चलाता कौन है धक्का मार मार के? पोटेंशियल डिफरेंस। क्यों भाई? इलेक्ट्रिक करंट को कौन चलाता है? इलेक्ट्रिक करंट मतलब इलेक्ट्रॉन्स को धक्का मार मार के कौन चलाता है बताइए? बैटरी चलाती है। तो धक्का मारने वाला दोनों में सेम है, पहले उसने न्याय पहले ही कर दिया भाई, कह रहा है कि धक्का मारने वाला दोनों में सेम है, यानी कि दोनों को सेम सोर्स से कनेक्ट किया है, पढ़ लीजिए, दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, सेम है, धक्का मारने वाला दोनों में सेम है, सेम इसलिए रख दिया ताकि कोई नाइंसाफी ना हो, लेंथ सेम रख दी। अब क्रॉस सेक्शन एरिया पे आपको डिसीजन लेना है बच्चों, ध्यान से चेक करो, जो पतला वाला है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम है और जो मोटा वाला है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा आपको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आप बताइए किसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा किसका कम होगा। तो कल हमने पढ़ा था कि R is equals to rho L by A। तो बच्चों चेक करो यहां से रो दोनों का सेम है क्योंकि दोनों की रेजिस्टिविटी सेम, भैया दोनों सेम मटेरियल है तो दोनों की रेजिस्टिविटी सेम होगी, रेजिस्टिविटी मटेरियल पे डिपेंड करती है, दोनों का लेंथ सेम है, तो अब रेजिस्टेंस डिपेंड करेगा किसके ऊपर, क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर, तो resistance is inversely proportional to cross section area, ठीक। और उसने हमसे क्या पूछा है बताइए बच्चों, जाके पढ़िए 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 पढ़िए, कह रहा है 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 the electric current will flow more easily. तो इलेक्ट्रिक करंट मोर इजीली किसमें फ्लो करेगा, जिसका रेजिस्टेंस कम होगा। क्या मैंने सही बोला? इलेक्ट्रिक करंट किसमें इजीली फ्लो करेगा, जिसका रेजिस्टेंस कम होगा। सही है, सुन लो भाई, रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, अपोजिशन टू द करंट। तो यदि रेजिस्टेंस कम होगा तभी तो करंट ज्यादा होगी, तो रेजिस्टेंस करंट अगर ज्यादा चाहिए तो रेजिस्टेंस कम, और रेजिस्टेंस कम कब होगा चेक कर लो, रेजिस्टेंस अगर आपको कम चाहिए तो एरिया कैसा चाहिए, ज्यादा चाहिए, यस और नो, है ना, क्योंकि resistance is inversely proportional to cross section area, तो ऐसे डिसीजन लेना है। अब आप चेक कर लो, एरिया ज्यादा का मतलब कौन सा वायर बताओ, थिक या थिन बताओ, थिक। तो फिर हम किस पे टिक लगाएंगे यहां पर, देख लीजिए बच्चों ध्यान से, हम ऑप्शन ए पे टिक लगाएंगे। तो थिक वायर में करंट आराम से फ्लो करेगा। अब थोड़ा आइए आपको फील करा देते हैं। फील ऐसे करो कि दो गली है एल लेंथ की, दोनों आपके मोहल्ले में दो गली है, ठीक, दोनों की लेंथ सेम है, एक पतली गली है और एक मोटी गली, ठीक, पतली गली, मोटी गली और अंदर भीड़ लगी हुई है, ठीक है। ये देखिए भीड़ लगने का मतलब है जैसे कि मान लो दोनों कॉपर के तार हैं तो अंदर कॉपर के एटम्स हैं, यस और नो बताइए। तो आप मुझे ये बताओ आप आराम से किस कौन सी गली से निकल जाओगे? दोनों गली की लेंथ सेम है, ठीक, एक पतली गली मोटी गली है, किसमें से आराम से निकल जाओगे आप?
एक वाली एक वाली
आप इलेक्ट्रॉन हो सपोज, तो आप आराम से मोटी वाली गली में से निकल जाओगे, ठीक है। लोग हैं वहाँ पर भी, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं जगह तो आपको मिल जाएगी, ज्यादा जगह है ना, ज्यादा चौड़ाई, ज्यादा क्रॉस सेक्शन एरिया, तो आराम से निकल जाओगे। इसी तरीके से करंट भी निकलता है, करंट के निकलने का मतलब है इलेक्ट्रॉन का चलना, तो इलेक्ट्रॉन मोटी वाली गली में से आराम से निकल जाएगा, ठीक है। इसलिए हम बोलते हैं कि जो मोटी वाली गली यानी क्रॉस सेक्शन एरिया जो ज्यादा है तो वहां करंट आराम से निकलता है, यानी कि रेजिस्टेंस कम हो जाता है, समझ गए, ठीक। तो ये चीज है, इसलिए थिक वायर हमने चूज किया है। आगे बढ़िए बच्चों, आपसे क्या कहता है, कहता है रेजिस्टेंस ऑफ, अच्छा इसको हटा देते हैं, ये सब हो गया होगा, है ना, इसका स्क्रीनशॉट वगैरह भैया आप ले सकते हो, जो भी आप समझो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब ध्यान से चेक करो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 12 में आप आओगे तो आपसे क्या कहता है बच्चों, इस क्वेश्चन में कह रहा है resistance of a resistor is kept constant and the potential difference across the two ends decreases to half of its former value, state the change that will occur in the current through it. अब ध्यान दे बच्चे, ध्यान से कॉन्सेप्ट समझ लेना। देखो बच्चों क्या बोला उसने, पढ़िए। कह रहा है कि resistance of a resistor kept constant, ये क्या बात कर दी, कह रहा किसी रजिस्टर का रेजिस्टेंस कांस्टेंट है, मतलब समझो जो वायर था वही वायर है, जो वायर था वही वायर है, ना तो टेम्परेचर चेंज किया, ना तो उसकी लेंथ चेंज करी, ना तो उसका क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज किया, ना तो उसकी रेजिस्टिविटी चेंज करी, तो वायर वही है, ठीक। तो पहले वायर लगा था वही वायर वी वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस पे, और इसका रेजिस्टेंस आर था, ठीक है। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, opposition to the current, okay. तो जब इसमें पोटेंशियल डिफरेंस वी लगाया था तो माना इसमें करंट कितनी फ्लो कर रही थी, आई। अब क्या किया न्यू केस में, न्यू केस में बच्चों क्या किया उसने, कीपिंग द रेजिस्टेंस कांस्टेंट, यानी कि रेजिस्टेंस अब कांस्टेंट है, उतना ही रेजिस्टेंस है, तो बच्चों रेजिस्टेंस उतना ही है, ध्यान से चेक कर लीजिए, रेजिस्टेंस उतना ही है, ओके, वन सेकेंड। तो स्टूडेंट्स आगे देखिए जरा, रेजिस्टेंस उतना ही रखते हुए ध्यान से चेक करेंगे बच्चों, पोटेंशियल डिफरेंस को क्या कर देता है, potential difference across two ends is decrease to half of its former value, यानी कि पहले पोटेंशियल डिफरेंस v था, अब v बाई टू कर दिया, कितना कर दिया, v बाई टू कर दिया, तो करंट कितना हो जाएगा, माना कि नया करंट I डैश है, कितना है, I डैश है, माना कि नया करंट कितना है, I डैश है। एक बात बताएं, सीधी साफ बात ध्यान से सुन लो भाई, सीधी साफ बात ध्यान से सुन लो। रेजिस्टेंस का मतलब रोकने वाला, रोक, करंट को अपोज करने वाला, करंट को अपोज करने वाला उतना ही है, यहां पर भी उतना है, लेकिन ढकेलने वाला हाफ कर दिया आपने। करंट को ढकेलता कौन है, करंट को चलाता कौन है, पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस अगर धक्का देने वाला, करंट को धक्का देने वाला, इलेक्ट्रॉन को धक्का देने वाला हाफ कर दिया भाई, तो हाफ ही इलेक्ट्रॉन तो जाएंगे, यानी करंट हाफ हो जाएगा, सही है। तो करंट हाफ हो जाएगा यहाँ पर। एक तो ये सोचने का तरीका है, लेकिन हम ऐसे नहीं करेंगे एग्जामिनेशन में, आप कोई भी रिस्क मत लीजिए, आप ना बच्चों कैलकुलेशन कर लीजिए, ठीक। तो कैसे कैलकुलेशन करोगे, आइए मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे करंट निकालो, जो फॉर्मर, ये फॉर्मर कंडीशन थी, पहले ऐसा था, ठीक, तो यहाँ पे करंट कितना था, आई बराबर क्या हो जाएगा बताइए, वी अपॉन आर, सही है। अब करंट कितना हो गया बच्चों, यहाँ पर देखिए I डैश बराबर, करंट कैसे निकालते हो बताओ, वी अपॉन आर से। सुन लेना मेरी बात ध्यान से बच्चों, करंट कैसे निकालते हो, I dash V upon R से। तो वी की जगह तुम वी बाई टू रखोगे, बस यही बताना चाहता था मैं। वी की जगह वी बाई टू रखोगे और आर की जगह तो आर ही तुम रखोगे। टू उतर के नीचे आके आर में मल्टीप्लाई करेगा तो I डैश बराबर कितना हो जाएगा, वी अपॉन टू आर, सही है। अब बताओ इसको मैंने क्या लिखना सिखाया है तुम्हें, I डैश बराबर अपॉन में टू है तो तुम इसको one upon two into V upon R लिख सकते हो, बताओ। और इसके बाद I डैश बराबर वन अपॉन टू इंटू, अब बताओ वी अपॉन आर की जगह क्या लिखोगे तुम, इक्वेशन नंबर वन से आई, यानी कि जितना करंट पहले था वो लिख दोगे। अब बताओ क्या हो गया, I डैश बराबर one upon two times I, यानी कि जो करंट है नया वाला I dash, it becomes the half of the former value, यानी कि जितना पहले था, बस यही आंसर है भैया, चेक कर लो, ज्यादा नहीं बताना है। अब current will be half of its former value, आया कि नहीं आया बताओ। ठीक, अब सुन लो मेरी बात ध्यान से बच्चों, अगला सवाल करने से पहले, अच्छा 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 क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये तो बड़ा सस्ता सवाल है। देखो कह रहा है what happens to the resistance of a conductor when its cross section area is increase. देखो सुन लो ध्यान से, कह रहा है कंडक्टर को क्या होगा, उसके रेजिस्टेंस को क्रॉस सेक्शन एरिया अगर बढ़ा दोगे, भैया अगर क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ा दोगे, गली मोटी हो गई है तो करंट आराम से चलेगा, करंट आराम से चलने का मतलब है रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाएगा, भाई रेजिस्टेंस डिक्रीज होगा ना। अब कितना हो जाएगा वो आपको नहीं बताना है, क्यों सर, उन्होंने हमें ये थोड़ी ना बताया कि क्रॉस सेक्शन एरिया को हाफ कर, क्रॉस सेक्शन एरिया को हमने डबल कर दिया कि ट्रिपल कर दिया, क्या कर दिया है ना, वो तो नहीं बताया उन्होंने, बस बोला क्रॉस सेक्शन एरिया को इंक्रीज करोगे तो भाई क्या होगा, रेजिस्टेंस डिक्रीज कर जाएगा, करंट इंक्रीज कर जाएगा, रेजिस्टेंस डिक्रीजेस करंट इंक्रीजेस, ये लीजिए। बहरहाल आपको करंट पे टिप्पणी नहीं करनी है, आपको किससे कनेक्ट करना है, केवल रेजिस्टेंस से, क्योंकि बच्चों हमने फॉर्मूला पढ़ा है आर बराबर रो एल बाय ए, ए को बढ़ाने से आर क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, keeping rho and L constant. कोई डाउट है बताइए, सही बोल रहा हूँ मैं? हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब सुनो बच्चों, देखिए अगला सवाल बताने से पहले, ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन पे जाने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। क्या बताना चाहता हूँ, फटाफट आ जाओ मेरे साथ बच्चों बोर्ड पे आप, ठीक है स्टूडेंट्स, मैं आपको एक फॉर्मूला फटाफट याद दिलाना चाहता हूँ बच्चों, ठीक है। फॉर्मूला है आपके पास बच्चों, याद रखिएगा, भूल मत जाना। फॉर्मूला है आपका क्या, ये मैंने कल क्लास में आपको नहीं रिवाइज कराया था। फॉर्मूला देखिए बच्चों, फॉर्मूला आपको यूज करना है, पहले तो याद कर लो, पहले तो याद कर लो बेटा, ध्यान सुनो, देखो सुनो, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, नेगेटिव का, नेगेटिव का, नेगेटिव, ये मैं इसका एब्सोल्यूट वैल्यू लिख रहा हूँ, एब्सोल्यूट मतलब numerical value, negative of 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. सुन लो ध्यान से, भूल मत जाना। ई क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज या एक प्रोटॉन के ऊपर चार्ज। अगर प्रोटॉन है तो पॉजिटिव वैल्यू होगी, पावर में मत चले जाना, पावर हमेशा नेगेटिव होती है, यहाँ की बात कर रहा हूँ, प्रोटॉन है तो प्लस और इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस, ओके ठीक है, करेक्ट। बहरहाल अभी हम इलेक्ट्रॉन के बारे में बात कर रहे हैं तो हमने क्या ऊपर हेडिंग लगा दी है, नेगेटिव, तो ई की वैल्यू कैसी है, नेगेटिव है, आप समझ जाना है, माइनस नहीं लगाना है, बस इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू दिखा रहे हैं, ऊपर नेगेटिव लिख दिया, आप सुनो। तो बच्चों ई की वैल्यू होती है one point six into ten the power minus nineteen coulomb, याद कर लो, एक इलेक्ट्रॉन पे इतना चार्ज होता है, यस सर।
ठीक, और सुनो सर, माना कि एन नंबर ऑफ क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं। एन क्या है, एन किसको बता रहा है, नंबर ऑफ
Number of electron.
इलेक्ट्रॉन्स को बता रहा है। सुन लो ध्यान से। और कैपिटल क्यू किसको बता रहा है, टोटल चार्ज को। कैपिटल क्यू किसको बता रहा है, टोटल चार्ज को, total charge in, in coulombs. समझ जाना भाई, कैपिटल सी का मतलब टोटल चार्ज इन कूलॉम। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ध्यान से बच्चों, एक बात बताइए जरा, एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज है, ई। सुन लेना, एक इलेक्ट्रॉन पे अगर ई चार्ज है तो दो इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा, टू इंटू ई। तो तीन इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होगा, थ्री इंटू ई। तो अगर एन इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं तो कितना चार्ज होगा, एन इंटू ई, और एन इंटू ई ही टोटल चार्ज होगा। तो इसको इक्वेट कर देंगे टोटल चार्ज क्यू के इक्वल। फॉर्मूला बन चुका है बच्चों आपका क्या, Q is equals to N E. आया कि नहीं आया बताओ, Q is equals to N E, ठीक आ गया। अब सुनो सवाल, सवाल ये है, सवाल ये है कि एक कूलॉम चार्ज बनाने के लिए, ध्यान से सुन लीजिए, एक कूलॉम चार्ज बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है। सुन लिया, क्या बोला मैंने कि एक कूलॉम चार्ज बनाने के लिए, यानी कि क्यू का वैल्यू एक कूलॉम दिया, वन कूलॉम चार्ज के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं, अभी पढ़ाया था आज, तो वही चीज निकाल के दिखानी। तो बच्चों इस फॉर्मूला का यूज करोगे, क्यू बराबर एन इंटू ई, सही है, और क्यू की जगह कितना रखोगे, वन कूलॉम, यानी कि वन, और एन इंटू ई की जगह क्या रखोगे, one point six into ten to the power minus nineteen. Okay, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं भाई, इसको इसके इक्वल कर दो, यानी कि N into one point six into ten to the power minus nineteen is equals to one. अब ध्यान दो बच्चों, ये पूरा नंबर इधर मल्टीप्लाई उधर जाके डिवाइड कर देगा, ठीक। सो एन बराबर कितना आ जाएगा बताइए, one upon one point six into ten to the power minus nineteen. आया कि नहीं आया बताइए, आया कि नहीं आया? अब सुनो, अब सुनो, अब बोलेगा सर इसको सर सॉल्व करना, भैया सुनो सॉल्व करना क्लास में खूब सिखाया है, अगर करेंगे तो आधा घंटा ऐसे निकल जाएगा। मेरी बात ध्यान सुनो, याद कर लो, यस सर याद कर लो बच्चों, one upon one point six into ten to the power minus nineteen की जो वैल्यू होती है, कुछ लोग, कुछ लोग बोलेंगे कि जो है याद करा दिया, क्या करें भाई, अब आधे घंटे कैलकुलेशन थोड़ी ना इसकी कराएँगे। एनसीईआरटी वाले प्लेलिस्ट में है, जिसको कैलकुलेशन देखना है जाके देख सकता है। इसका आंसर आएगा six point two five into ten to the power eighteen electron. सुन लिया ध्यान से, सुन लिया? अभी मैं इसी पे सवाल कराऊँगा, सुन लो। One upon one point six into ten to the power minus nineteen solve करके कितना आता है, six point two five into ten to the power eighteen electrons आता है। याद कर लिया? जल्दी बताओ, याद कर लिया? इस क्वेश्चन से क्या सीखा? एक कूलॉम चार्ज बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं? एक कूलॉम चार्ज बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं बताइए? Six point two five into ten to the power eighteen electron आ गया। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से सुनो बच्चों। तो अगर वो आपको एग्जाम में दे दे कि दो कूलॉम चार्ज के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं, तो क्या करोगे, इस नंबर को टू से मल्टीप्लाई कर दोगे। तीन कूलॉम चार्ज को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं, इस नंबर को तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे। अब कह रहा सर करके दिखाओ, तो मैं आपको बताता हूं कैसे करना है। देखो मान लो बच्चों एग्जाम्पल के तौर पे उसने एग्जाम में आपको दे दिया चार कूलॉम का चार्ज, कितना, हाँ तो Q बराबर चार कूलम दे दिया। कह रहा बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी कि n का वैल्यू आपको बताना होगा, सही है। तो आप क्या करोगे बच्चों, देखो कैसे हैंडल करेंगे ऐसी प्रॉब्लम को, बिल्कुल आराम से हैंडल करेंगे, टेंशन है नहीं कोई। Q बराबर n इंटू ई लगाओगे, सही है बच्चों। अब ध्यान दो जरा क्या करोगे, Q बराबर n ई लगाने के बाद बच्चों यहाँ से आप n की वैल्यू निकालोगे, n बराबर Q बाई ई आएगा। अब ध्यान सुनो, यहाँ पे Q की वैल्यू चिपकाओगे, ठीक, कितनी है बच्चों Q की वैल्यू फोर, अपॉन में E की वैल्यू चिपकाओगे one point six into ten to the power minus nineteen. और सुनो अभी सॉल्व मत करने लगना, आराम से लो इसको, इसको लिखोगे four into one upon one point six into ten to the power minus nineteen, ऐसे करके लिखोगे। क्या कोई दिक्कत कर दी मैंने बताओ? फोर वन द फोर, वापस इतना ही हो जाएगा, कोई दिक्कत कर दी नहीं। अब ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया फोर इंटू और इसकी वैल्यू मैंने तुम्हें याद करा दी है। ये सब भैया सॉल्व करने का एग्जाम में दिखाना भी नहीं है, तुम टेंशन मत लेना, चुपचाप सीधे आंसर लिखो। इसकी वैल्यू क्या होती बताइए, बताइए, six point two five into ten to the power eighteen, ठीक। अब इनको मल्टीप्लाई कर लो और आंसर करके साइंटिफिक नोटेशन में चेंज कर लेंगे। तो six point two five into four कर लो, कितना आ जाएगा चेक कर लो फटाफट। ओके, तो six point two five into four करोगे तो आ जाता है तुम्हारा ट्वेंटी फाइव आ जाता है, ठीक। कितना आ जाता है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इंटू दस की पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन्स। अब बोलेगा सर ऐसे ही छोड़ दे, नहीं, हम इसको साइंटिफिक नोटेशन में करेंगे जैसे क्लास में सिखाया है। कैसे करते हैं, अगर ऐसे भी छोड़ दोगे तो मार्क्स नहीं कटेगा, टेंशन मत लो, तुम टेंथ क्लास में हो, ठीक। फिर भी अभी इसमें पॉइंट कहीं नहीं, तो हम सबसे लास्ट में सोचेंगे इसको उठा के वन प्लेस लेफ्ट में लेके आएँगे। जितने प्लेस लेफ्ट में लेके आओगे, हमेशा आपको ध्यान रखना है कि डेसिमल से पहले एक ही डिजिट होना चाहिए। आई रिपीट, डेसिमल से पहले एक ही डिजिट होना चाहिए, इसी को साइंटिफिक नोटेशन बोलते हैं बच्चों। तो ये आ जाएगा two point five into ten to the power कितना हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा। सुन लो, डेसिमल को जितने प्लेस लेफ्ट में लेके आओगे, यदि आप डेसिमल को जितने प्लेस लेफ्ट में खिसका रहे हो तो टेन की पावर में उतना प्लस करना है, और डेसिमल को जितने प्लेस आप राइट में खिसका रहे हो टेन की पावर में उतना माइनस करना है। समझ गए? तो ये कॉन्सेप्ट याद रखना। तो डेसिमल को वन प्लेस लेफ्ट में लेके आ रहे हैं तो टेन की पावर में वन ऐड करेंगे। तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, चार कूलॉम के लिए कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, इतने हो गए। कितने, two point five into ten power nineteen electrons, ठीक है। अब सुनो मेरी बात एक बात, अगर तुम्हें एग्जाम में कॉन्फिडेंस ना हो, अगर तुम्हें एग्जाम में कॉन्फिडेंस ना हो मत करना भाई, जो तुम्हारा आंसर आ रहा है चुपचाप छोड़ देना, मार्क्स तुम्हें मिल जाएँगे, पता लगा उल्टा सीधा कर दो पावर में, ठीक। तो तुम यहीं पे भी अपना आंसर छोड़ सकते हो, यानी कि इसको उससे मल्टीप्लाई करके जो आ जाएगा और इंटू में टेन टू द पावर एटीन छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो ये तुम्हारा एक टॉपिक कवर हुआ, ठीक। उसके बाद अब आ जाओ फटाफट यहाँ पर, लो आ जाओ अपने सवाल में। कहाँ गया सवाल तुम्हारा? यही सवाल है, कह रहा है calculate the number of electron constituting one coulomb of charge. One coulomb charge को बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार होते हैं? तो six point two five into ten to power, ये गलत लिखा हुआ है, एटीन होना चाहिए, ठीक है, माइनस एटीन लिखा है, इसको आप करेक्शन कर लेना।
माइनस एटीन नहीं, टेन टू द पावर एटीन है ये, ठीक। और कूलॉम नहीं है, इलेक्ट्रॉन्स है ये, ठीक है। कूलॉम थोड़ी ना, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की कोई यूनिट थोड़ी ना होती, ठीक है बच्चों, समझ में आ गई बात। तो ये हो गया, ऐसे करके आप इसको हैंडल करोगे। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल बच्चों, अगला सवाल क्या है, अगला सवाल थोड़ा एक अच्छा सवाल है, तो इसको आप यदि देखेंगे, देखो बच्चों क्या कह रहा है, कह रहा है state in brief the meaning of a variable resistor. अब वेरिएबल रजिस्टर क्या होता है, रियोस्टेट। हाँ भाई, यहाँ पे आ जाओ एनसीईआरटी में फटाफट। ये देखिए बच्चों, <clears throat> ये एनसीईआरटी की ये वाली टेबल थी। <clears throat> वेरिएबल रेजिस्टेंस या रियोस्टेट का सिंबल ऐसा होता है, ये देखिए इस तरीके से, ठीक। इसके दो सिंबल होते हैं आपके, <clears throat> ठीक है। ये देखिए, ये एक ऐसा होता है, आप इसको वेरिएबल रेजिस्टेंस बोल दो या रियोस्टेट बोल दो, बात सेम है। ये ऐसे, <clears throat> या तो ऐसा होता है और या तो ऐसा होता है, ये ऐसे, ठीक। अब इसमें क्या, इसका मतलब थोड़ा समझ लो बच्चों, ये एक मशीन होती है लैब में, इलेक्ट्रिकल मशीन होती है, डिवाइस, तो इसमें एक, अ, क्या नाम है, न, एक इसमें, इसमें हैंडल लगा होता है, तो उस हैंडल को ऐसे आगे आगे, ऐसे आगे पीछे आगे पीछे खींचोगे आप तो उसके, इसका रेजिस्टेंस चेंज होता है। सुन लो ध्यान से, ये जो है ना, इसे हैंडल लगा होता है, इस हैंडल को खींच के ऐसे आगे कर दोगे उम्म, तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, पीछे खींचोगे तो रेजिस्टेंस घट जाएगा, सही है। तो आप रेजिस्टेंस की वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हो। जैसे आप आगे लेके चले गए मान लो, ठीक है, तो 100 ओम हो गया, पीछे लेके यहाँ लेके आगे 50 ओम हो गया, और पीछे लेके आ गए तो 25 ओम हो गया, ठीक। तो आप क्या कर रहे हो बच्चों, आप रेजिस्टेंस को क्या कर रहे हो, वेरी कर रहे हो। अब देखो आओ इसका यूज बताते हैं, सुन लो ध्यान से, सवाल पूछा ना एग्जाम में आपसे, आ जाइए जरा फटाफट, इधर आइए फटाफट, यहाँ पे आइए बच्चों। क्या कह रहा है, कह रहा है state in brief the meaning of a variable resistor, okay, draw a circuit diagram to illustrate its function especially in the study of variation in the current with the potential difference across a resistance। ठीक, फिर से पढ़ते हैं, कह रहा है draw a circuit diagram to illustrate its function specially in the study of variation in the current with the potential difference across a circuit या अक्रॉस अ रजिस्टर। तो आइए जरा हम आपको इसको एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों, सबसे पहले इस क्वेश्चन में आप क्या करोगे, आप एक सर्किट बनाओगे। लो सर्किट तो बना लोगे, बना लोगे कि नहीं बना लोगे, बना लोगे, सही है। अब मेरी बात ध्यान से सुन लेना, ध्यान से सुन लेना बच्चों। ये की लगी हुई है, ये की लगी हुई है, यस सर, ठीक। ये एमीटर लगा हुआ है, ये बैटरी लगी हुई है, और ये तुम्हारा रेजिस्टेंस लगा है जो तुम लेके आए हो। ध्यान से सुनो, तुम मार्केट से खरीद के लेके आना भाई कोई रेजिस्टेंस, वो वाला रेजिस्टेंस है। जरूरी नहीं है कि वो रेजिस्टेंस हो भाई, क्या पता कोई इलेक्ट्रिक बल्ब आपने लगाया हो लैब में, उस पर आप कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, चाहे इलेक्ट्रिक बल्ब हो, चाहे फैन हो, मोटर हो, कुछ भी हो, होगा तो उसमें रेजिस्टेंस ना, ठीक। तो ये कोई रेजिस्टेंस है जो तुम लेके आए हो। अब एक बात बताओ, तुम जो खरीद के लेके आए हो बाजार से, उसका रेजिस्टेंस तो फिक्स होगा ना भाई। माना कि इसका रेजिस्टेंस कितना है, 5 ओम, सुन लो ध्यान से, ठीक।
बच्चों इसके क्रॉस एक वोल्ट मीटर लगाओगे, सही है, जो कि इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बताएगा, ठीक है। अब सुनो, यहाँ क्या लगा दिया तुमने, इसके सीरीज में क्या लगा दिया, इसके सीरीज में वेरिएबल रेजिस्टेंस, कुछ लोग को पैरेलल दिख रहा होगा, नहीं सीरीज में कैसे, सीरीज में करंट सेम होता है। तो ध्यान चेक करो, यहाँ बैटरी से आई करंट निकलेगा, ये I current निकलेगा यहाँ से, ये I current यहाँ पे जाएगा। सुनो, वोल्ट मीटर में कोई करंट नहीं जाती है, सुन लीजिए, वोल्ट मीटर में कोई करंट नहीं जाती है भाई, करंट ऊपर मत भेज देना। वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है, तो वोल्ट मीटर में लगभग जीरो करंट जाती जाती है थोड़ी सी, बट जीरो करंट जाती है लगभग अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो। तो वोल्ट मीटर में ऊपर कोई करंट जाएगी नहीं, सारी की सारी करंट इसमें से जाएगी, फिर सारी की सारी करंट ऐसे आएगी, I current आ रही थी पीछे से, ये घूमते हुए ये ऐसे आई, और ये वही करंट इसमें से जाएगी कि नहीं जाएगी बताओ, वही करंट इसमें से जाएगी कि नहीं जाएगी? अब मुझे बताओ, जितनी करंट इसमें से जा रही उतनी ही करंट इसमें से जा रही कि नहीं जा रही? दोनों में सेम करंट है कि नहीं बताइए, दोनों में सेम करंट है कि नहीं है? और यदि दोनों में सेम करंट है तो दोनों सीरीज में है कि नहीं है बताइए, जल्दी बताओ, दोनों सीरीज में है कि नहीं है? यस सर। अब दो रेजिस्टेंस सीरीज में, एक तो तुम जो बाजार से खरीद के लेके आए हो जिसपे तुम एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, तुम्हारा बल्ब हो सकता है, फैन हो सकता है, और एक तुम बच्चों ये खरीद के लेके आए हो रियोस्टेट बाजार से, इसमें नॉब जो हैंडल होता है उसको आगे पीछे कर सकते हो। तो ध्यान सुन लेना, ध्यान से ध्यान से ध्यान से देखो, बैटरी तो नहीं चेंज कर रहे हो, बैटरी तो बच्चों फिक्स हो गई आपकी, मान लो हंड्रेड वोल्ट की बैटरी है, कितनी, हंड्रेड वोल्ट की, ठीक है, मान लो हंड्रेड वोल्ट की बैटरी है। अब रेजिस्टेंस को बच्चों एक बार तुम क्या करोगे, यहाँ से नॉब घुमाया तुमने और कर दिया सौ ओम, कितना कर दिया, सौ ओम। जब तुम इसको सौ ओम कर दोगे और ये पांच ओम है, तो बताओ सौ ओम प्लस पांच ओम कितना देगा, जल्दी बताओ, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना मिल जाएगा सीरीज में, बोलो बोलो, पांच प्लस सौ, एक सौ पांच, एक सौ पांच हो जाएगा इस टाइम।
एक सौ
तो बच्चों एक बात बताइए, करंट इस टाइम कितना आएगा, आई बराबर वी अपॉन आर, ठीक है ना भाई, इसका एक इक्विवेलेंट सर्किट होगा ना, ठीक है, इसका इक्विवेलेंट सर्किट बनाओ कैसा बनेगा, ध्यान सुनो, ये बनेगा ऐसा। अब आप अपने मन में सोचोगे कि इन दोनों की जगह क्या लगा हुआ है, एक सौ पांच ओम, ये लो, ठीक, और बैटरी तुम्हारी वही है सौ वोल्ट की, अरे मैं शॉर्ट में बना दे रहा हूं भाई, समझ जाना, जल्दी जल्दी कराना है। ये सौ वोल्ट की बैटरी, तो बताओ कितना करंट आएगा इसमें, तो आई बराबर वी बाय आर से, वी कितना है सौ वोल्ट और करंट कितना है बच्चों आपका एक सौ पांच, सॉरी रेजिस्टेंस कितना है एक सौ पांच। सॉल्व कर लेते हैं, कुछ दिखाना चाहता हूँ, ठीक, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से देखो भाई कितना आ रहा है, सौ अपॉन एक सौ पाँच। आपको एग्जाम में सॉल्व नहीं करके दिखाना है, मैं दिखा रहा हूं बस। जीरो पॉइंट नाइन के आसपास आ रहा है बच्चों, दिल पे मत ले लेना, राउंड ऑफ करके लिख रहा हूं, जीरो पॉइंट नाइन ओम के, सॉरी एम्पियर के आसपास आ रहा है करंट। अब सुनो, अब तुमने क्या किया, मैं कलर चेंज कर रहा हूं बच्चों, तुमने नॉब घुमाई इसकी इस तरीके से, हैंडल घुमाया और ये कर दिया इसको पचास ओम, लो। अब बताओ इक्विवेलेंट सर्किट में कितना रेजिस्टेंस हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस तो सौ वोल्ट का ही रहेगा क्योंकि वही बैटरी आपकी, और इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा, पांच ओम और पचास ओम का कितना हो जाएगा, जल्दी बताओ, पांच प्लस पचास कितना होगा सीरीज में, बोलो, पचपन, फिफ्टी फाइव। तो यहाँ फिफ्टी फाइव ओम का रेजिस्टेंस होगा। अब करंट निकालो कितना आ जाएगा, I dash, अब न्यू करंट कितना आ जाएगा चेक कर लीजिए, न्यू करंट कितना आएगा बच्चों, वी अपॉन आर से, वी कितना है हंड्रेड वोल्ट और आर कितना है पचपन ओम, निकाल लो करंट कितना आ जाएगा, चेक करो, हंड्रेड अपॉन पचपन है ना, हंड्रेड अपॉन पचपन कितना आ गया? वन पॉइंट वन एट। बच्चों क्या किया आपने, क्या किया आपने? करंट को कंट्रोल कर रहे हो, करंट को रेगुलेट कर रहे हो, कर रहे हो कि नहीं बताओ? तो यहाँ सामने भाई चेक करो, मर्जी है तुम्हारी, मर्जी है तो 0.9 का करंट निकाल लेते हो, मर्जी है तो करंट को डिक्रीज करवा देते हो, मर्जी है तो करंट को इंक्रीज करवा देते हो। करवा रहे हो कि नहीं करवा रहे हो बताओ? Keeping the potential difference same. Battery नहीं चेंज करी तुमने इस बार, ना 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 ना, बैटरी वही लगी हुई 100 वोल्ट की, ये देखो, और बार बार यहाँ से रेजिस्टेंस चेंज करके पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बढ़ा देते हो तो करंट घट जाता है, और पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस घटा देते हो तो करंट बढ़ जाता है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? वेरिएबल रजिस्टर का क्या काम है बच्चों, या रियोस्टेट का क्या काम है? पढ़ लीजिए आके क्या लिखा है। कह रहा है रियोस्टेट का ये काम है, a device to regulate current. सही बात है, a device to regulate current, current को रेगुलेट कर रहे हो, उसको आप बार बार चेंज कर रहे हो without changing the voltage source, without changing the voltage source, voltage उतना ही है, ठीक है। In an electric circuit is called the variable resistance. आया कि नहीं आया? तो वर्किंग ऑफ रजिस्टर क्या हो गया बच्चों? To regulate what? To regulate current without changing voltage source. इस स्टेटमेंट को आपको एग्जाम में लिखना, नहीं तो मार्क्स नहीं मिलेगा आपको। क्या रियोस्टेट क्या करता है? To it is used to regulate the current without changing the voltage source. आया कि नहीं आया बताइए, कोई डाउट है बताइए? ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ।